Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और वर्ल्ड हिस्ट्री की अपनी इस सीरीज में आज हम पढ़ेंगे rise of Japan and nuclear non proliferation treaty के बारे में। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूंगा कि अगर उन्होंने मेरे अभी तक प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं, so make sure they watch all those previous sessions. Study IQ के चैनल पर जाइए, आपको वहां पर मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखते हैं विशाल चौहान, वहां से आप study iq के सेशंस को एक्सेस कर सकेंगे। Make sure you watch each and every session, सभी सेशंस को थॉरली देखिएगा, ठीक है, नोट्स बनाइएगा, उसमें जो मैं कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश करता हूं उस कॉन्सेप्ट को अपने दिमाग में रिटेन करने की कोशिश करी-, करिए, रिवीजन करिए, राइट। जो मैं बार बार बोलता हूं, रिवीजन के साइकिल में डले रहिए। और सभी सेशंस को आपको थॉरली देखना है, उसमें जो सवाल मैंने पूछे उनके जवाब कमेंट के माध्यम से देने हैं और अपना फीडबैक जरूर प्रोवाइड करना है कि आपको सेशन अच्छे लगे या बुरे, राइट। अगर आप चाहते हैं कि आप वर्ल्ड हिस्ट्री थॉरली समझें और अगर आप मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ना चाहते हैं डिटेल में यूपीएससी के लिए, जीएस वन लिखने के लिए, या उसके अलावा अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो मेरे सेशन आपको बहुत ज़्यादा फायदा जो है वो पहुंचाने वाले हैं। So make sure you watch all those previous sessions, right. So आइए शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। आज हम पढ़ेंगे, जैसे कि यहाँ पर लिखा है Rise of Japan. हम देखेंगे वर्ल्ड वॉर टू के बाद, क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू में जापान पर तो एटॉमिक बॉम्ब गिरा दिए गए थे, तो उसके बाद वर्ल्ड वॉर टू के बाद किस तरह जापान की इकोनॉमी इतनी जल्दी जो है वो रिकवर कर गई और आज जापान जो है वो नंबर थर्ड है, ठीक है, ग्लोबल इकोनॉमी में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट इकोनॉमी थर्ड नंबर पर है जापान की। तो वो कैसे हुआ आज हम समझेंगे। और उसके अलावा हम Nuclear Non Proliferation Treaty के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद अभी तक न्यूक्लियर बॉम्ब क्यों नहीं फटे हैं, है ना, वर्ल्ड वॉर टू के बाद अभी तक क्यों नहीं फटे हैं न्यूक्लियर बॉम्ब। तो हम समझेंगे कि जो ग्लोबल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने कैसे न्यूक्लियर बॉम्ब्स ना फटे, ठीक है, इसके लिए क्या स्टेप्स उठाए गए। तो वो नॉन, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी यानी एनपीटी के बारे में आज हमें समझना है, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। सो I guess आपको कुछ एक बेसिक नॉलेज होगी, लेकिन आज मैं आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट तैयार करूंगा, फैक्ट्स आपको पता होंगे, ठीक है, क्योंकि मैं हमेशा की तरह आप जानते ही हैं मेरे सेशन में हम फैक्ट्स पर कम ध्यान देते हैं, हमारा मेन फोकस रहता है कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पर, आंसर राइटिंग पर जो है वो ज़्यादा ध्यान रहता है हमारा। फैक्ट्स तो मैंने आपको बोला ही एग्जाम्पल्स हैं, वो साथ में जुड़ते चले जाएंगे, वो रिवीजन आप करेंगे फैक्ट्स आपको तैयार रहेंगे, लेकिन concept is something that stays with you, right. So let us start. तो सबसे पहले देखते हैं rise of Japan as economic super power.
वर्ल्ड वॉर टू के बाद किस तरह जो है वो जापान एक इकोनॉमिक सुपर पावर बना। सो वर्ल्ड वॉर टू की घटनाओं को एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। वर्ल्ड वॉर टू में जापान जो है वो एक इंपीरियलिस्टिक, वर्ल्ड वॉर टू के दौरान भी, यानी कि 39 से 1939 से 45 के बीच भी, लेकिन जापान ने अपनी इंपीरियलिस्टिक एम्बिशंस 1931 में ही शुरू कर दी थी जब उसने मंचूरिया पर अटैक किया। और इनफैक्ट जापान ने कोरिया को 1907 में अपने कंट्रोल में ले ही लिया था। तो आप कहेंगे थ्रू आउट द ट्वेंटियथ और early twentieth century Japan acted as an imperialistic, एक इंपीरियलिस्टिक शक्ति, राइट, एक इंपीरियलिस्टिक पावर की तरह, और एक कॉलोनियल एक्सपेंशन के लिए जो है उसने जो अन्य देशों के ऊपर अटैक करने का ट्रेंड जो है वो जारी रखा, जब तक 1945 में फाइनली सरेंडर नहीं कर दिया। किसने? जापान ने। और खास तौर पे 1931 के बाद मंचूरिया पर अटैक किया और फिर 1937 के बाद जो है वो ऑल आउट अग्रेशन जो चाइना पर किया, वहां से 1945 तक ये जो आठ सालों की, जो लगभग आठ सालों की जो लड़ाई है, ठीक है, और आठ सालों के दौरान जो जापान जो है वो एक बहुत जबरदस्त अग्रेसर शक्ति की तरह बिहेव किया जापान ने। इसकी, इसका असर आज भी फार ईस्ट में है। लेकिन जापान जिसने अपने आप को मेजी रिस्टोरेशन के बाद, ठीक है, जो टोकुगावा शोगनेट है, शोगनेट्स के खत्म होने के बाद, अगर आपने शोगनेट वगैरह नहीं पढ़े तो मैंने एक जापानीज इंपीरियलिज्म पे एक अलग से सेशन लिया था, वहां पर मैंने शोगनेट वगैरह के बारे में सब समझाया था, ठीक है। सो मेजी रिस्टोरेशन के बाद धीरे धीरे जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया जर्मन लाइंस का, ठीक है, जर्मन कॉन्स्टिट्यूशन को बेस बनाकर जापान ने भी कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो अपना बनाया। आप मुझे तुरंत कमेंट में बताएंगे किस साल वो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है जापान ने, ठीक है, एक्सेप्ट किया है। और फिर जापान ने जो है वो अपने आप को इंडस्ट्रियलाइज किया, लेकिन अमेरिका ने, मैंने आपको बताया था ना, गन बोट पॉलिसी के तहत अमेरिका ने विवश किया था। आप मुझे उस अमेरिकी नेवल अफसर का नाम भी बताएंगे, ठीक है, जिसने एक साल की मोहलत दी थी जापान को कि ट्रेड करना है तो करो, नहीं तो अटैक कर देंगे। फिर उसके बाद मेजी रिस्टोरेशन हुआ है, ठीक है, और फिर उसके बाद धीरे धीरे जो है वो जापान में इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, जापान में मिलिट्रिज्म बढ़ा, मिलिट्री शक्ति के रूप में उभरा जापान। और वर्ल्ड वॉर टू से वर्ल्ड वॉर, वर्ल्ड वॉर वन से वर्ल्ड वॉर टू के बीच जापान ने काफी एक्सपेंशन किया। तो ये सारे फंडे हम पीछे कवर कर चुके हैं, यानी वर्ल्ड वॉर वन से पहले इनफैक्ट नाइनटीन्थ सेंचुरी के जापान में क्या हाल था, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन और इंपीरियलिज्म और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का जापान पर कैसे जो है वो असर रहा, और फिर वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू के बीच का जो पीरियड है उसमें भी जापान में, जापान के, जापान में क्या-क्या घटनाएं घटी, उन सबको हम ऑलरेडी थॉरली कवर कर चुके हैं। और विश्व युद्ध के दौरान भी किस तरह जापान ने साउथ ईस्ट एशिया में एक एक करके इंडो चाइना पर कब्जा किया, डच ईस्ट इंडीज पर कब्जा किया, बर्मा पर, बर्मा को अपने कंट्रोल में लिया, फिलीपींस से उसने यूएस को हटाया, ठीक है, चाइना के ईस्टर्न वाले पार्ट को लगभग ईस्टर्न सारे जो, अ, मतलब इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पोर्ट्स है चाइना के, ये सारे जापान ने अपने कंट्रोल में लिए, मंचूरिया और कोरिया जापान ने अपने कंट्रोल में लिया। सो थ्रू आउट वर्ल्ड वॉर यानी 1945 तक जापान एक बहुत जबरदस्त मिलिट्री शक्ति था।
और अलाइड जो पावर्स हैं उनका ट्रेंड क्या रहा है कि जो भी इस तरह की मिलिट्री शक्ति है उसको मिलि-, उसकी मिलिट्री शक्ति को क्या किया जाए, डिसइनकॉर्पोरेट किया जाए, ठीक है। वही जापान के साथ वर्ल्ड वॉर टू के बाद हुआ, जो कि जर्मनी के साथ वर्ल्ड वॉर वन के बाद भी हुआ था। वर्साई की जो ट्रीटी है, ठीक है, उसमें जर्मनी की जो आर्मी है उसको बहुत ज़्यादा रिस्ट्रेन कर दिया गया था, जर्मनी की मिलिट्री शक्ति को। और वर्ल्ड वॉर टू के बाद तो जर्मनी को आपस में बांट ही लिया गया एलाइड शक्ति द्वारा, ठीक है। तो जापान के साथ, जापान के प्रति जो है वो एलाइड शक्तियों का क्या रुख रहा वर्ल्ड वॉर टू के बाद, आज हमें वो समझना है। लेकिन वर्ल्ड वॉर टू के दौरान, वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू के बीच में और वर्ल्ड वॉर वन से पहले and in fact in during nineteen century Japan में क्या-क्या घटनाएं घटी वो मैंने सारे आपको पिछले सेशन में समझा दिए हैं। और टू सम अप, जापान जो है वो एक फ्यूडल इकोनॉमी से एक जो है वो, यानी कि जापान में जो शोगुनेट जो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं उनके कंट्रोल से जापान का जो शासक है मेजी जो है उसके, उसके हाथ में जो है वो शक्ति गई। जापान ने फ्यूडल इकोनॉमी को आइसोलेशन की जो जापान की पॉलिसी थी उसे छोड़ के जापान ने ओपन मार्केट जो है वो खोल दिया जापान में, राइट, यानी अन्य देशों के लिए जो है वो अपने पोर्ट्स को ओपन किया। और फिर मिलिट्री, फिर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जापान में आया नाइनटीन सेंचुरी में। जापान ने जो है वो अपनी मिलिट्री शक्ति को सशक्त किया और फिर एक एक करके पहले रशिया को चैलेंज किया, फिर चाइना को चैलेंज किया, फिर वर्ल्ड वॉर वन में वो अलाई शक्तियों के साथ जुड़ा रहा, लेकिन वर्ल्ड वॉर टू में उसने एक्सिस शक्तियों के साथ हाथ जो हाथ मिला लिया और यूएस पर अटैक किया। तो ये सारे पॉइंट्स हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, ये सारी चीज़ें हम समझ चुके हैं, यानी कि जापान किस तरह पॉलिसी ऑफ आइसोलेशन से निकलकर एक इंडस्ट्रियल शक्ति बना, एक बड़ी मिलिट्री शक्ति बना, एक, एक इंपीरियलिस्टिक शक्ति बना, एक कॉलोनियल पावर बना, और फिर वर्ल्ड वॉर टू के बाद जो है वो सरेंडर किया उसने, राइट, वर्ल्ड वॉर टू के अंत में। और अब हमें आगे देखना है कि जापान के साथ क्या हुआ, ठीक है। तो आइए बढ़ते हैं अब। आई होप आपको पूरा बैकग्राउंड जो है वो प्रिपेयर्ड होगा कि जापान के साथ हुआ क्या है अभी तक वर्ल्ड वॉर टू तक, ठीक है। सो, इसको मैं यहां से अब मिटा देता हूं। पहला पॉइंट देखिए, now after, after Japan's unconditional surrender 1945 पे जब जापान पर एटॉमिक बॉम्ब्स गिरे गए हिरोशिमा और नागासाकी, मुझे उन एटॉमिक बॉम्ब्स के नाम बताएंगे आप, हिरोशिमा पर कौन सा बॉम्ब गिरा गया था और नागासाकी पर। उसके बाद जापान ने अनकंडीशनल सरेंडर कर दिया, यानी कि जापान की कोई कंडीशन नहीं है, एलाइड शक्तियां जो करना चाहती हैं करें। अब एलाइड शक्तियां कौन-कौन सी थी? बड़ी शक्तियां यूएसए और यूएसएसआर, और अभी तक जिनका भ्रम नहीं टूटा है, जो अपने, अपने को अभी भी बड़ी शक्तियां मान रही है, वो कौन? यूके और फ्रांस, ठीक है। और थोड़ी बहुत जो है वो यानी कि बाकी जो अलाइज हैं वो भी हैं, लेकिन मुख्य तौर पर ये चार अलाई शक्तियां हैं, ठीक है। यूएसए और यूएसएसआर वर्ल्ड वॉर टू के बाद बड़ी शक्ति यानी इस ग्लोबल सुपर पावर्स के रूप में उभरेंगे और इन दोनों के बीच में कंटेस्ट चलेगा कि एकमात्र जो है वो एक छत्र ग्लोबल सुपर पावर कौन बनेगा, राइट। वो हमें कोल्ड वॉर के मतलब कोल्ड वॉर के जरिए हमने समझ लिया है वो सारा कॉन्सेप्ट। और यूके और फ्रांस को भ्रम था क्योंकि वर्ल्ड वॉर वन से पहले यूके और यूके के साथ साथ जो है वो फ्रांस ग्लोबल मैटर्स को डोमिनेट करते थे। लेकिन मैंने 1956 का स्वेज क्राइसिस आपको कराया है और स्वेज क्राइसिस के बाद जो है वो यूके और फ्रांस का ये भ्रम भी टूट गया, साफ हो गया कि यूएसए और यूएसएसआर ने अब ग्लोबल डोमिनेशन की बागडोर जो है वो अपने हाथ में संभाल ली है। तो वर्ल्ड वॉर टू के बाद जापान ने सरेंडर कर दिया अपने आप को अलाइज को। सो दैट मींस अलाइज का अब क्या होगा ये डिसाइड करेगा यूएसए और यूएसएसआर। और सोच रहा है यूके और फ्रांस की वो भी कुछ कर ले जापान का, लेकिन उनके पास शक्ति नहीं है। यूरोप में जर्मनी को आपस में बांट लिया उन्होंने क्योंकि यूरोप जो है वो वहां पर पास है यूके और फ्रांस, राइट। सो उस जगह पर यूएसए और यूएसएसआर ने यूके और फ्रांस को भी कुछ हिस्सा दे दिया जर्मनी का। लेकिन फार ईस्ट में यूके और फ्रांस की पहुंच से बहुत दूर, राइट, पहुंच से दूर इसलिए क्योंकि इंडो चाइना वगैरह तो सब छीन लिया है ना फ्रांस से, और वर्ल्ड वॉर टू के बाद यूके और फ्रांस बहुत कमजोर भी हो गए। तो अब ज, अब जापान का क्या होगा वो सोनली डिपेंड करता है यूएसए और यूएसएसआर पर। जिस तरह कोरिया को यूएसए और यूएसएसआर ने आपस में बांटा, जिस तरह चाइना में सीसीपी और केएमटी को जो है वो यूएसए और यूएसएसआर ने सपोर्ट किया, जिस तरह वियतनाम में नॉर्थ वियतनाम और साउथ वियतनाम बटा, उसी तरह जापान में भी माहौल शुरू में यही बना था कि नॉर्थ जापान और साउथ जापान दो अलग-अलग शक्तियों में बटेगा, नॉर्थ जापान यूएसएसआर के कंट्रोल में, साउथ जापान यूएसए के कंट्रोल में। लेकिन, लेकिन कोरिया में युद्ध छिड़ जाने की वजह से जो पूरा या जो पूरा का पूरा जापान है वो किसके कंट्रोल में गया, यूएसए के कंट्रोल में गया। लेकिन बाकी एलाइज शक्तियों का भी थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस रहा, लेकिन जो मेजर इन्फ्लुएंस है वो किसका रहा, यूएसए का। और मेजर इन्फ्लुएंस हमें दिखा किस तरह, यूएसए ने अपनी आर्मी को वहां पर स्टेशन किया, अपने मिलिट्री शक्ति को वहां पर जापान में खुले तौर पर स्टेशन किया यहां से। और वो क्यों किया, ताकि साउथ कोरिया, क्योंकि साउथ कोरिया को सिक्योर किया यूएसए ने, राइट, यूएन की मदद से यूएसए ने साउथ कोरिया को सिक्योर, सिक्योर किया, तो साउथ कोरिया के रास्ते कहीं कम्युनिज्म जापान में ना फैल जाए, इसलिए जापान को पूरी तरह जो है वो अपनी मिलिट्री शक्ति के अंडर यूएस जो है वो लाने में कामयाब रहा। तो आज हमें यही समझना है, राइट। और हम इवेंचुअली यही इवेंचुअली कंक्लूजन ये निकालेंगे कि जापान जो है वो वर्ल्ड वॉर टू से पहले एक बड़ी मिलिट्री शक्ति था, इनफैक्ट डोमिनेट कर रहा था।
ठीक है, काफी बड़े वर्ल्ड वॉर के काफी बड़े हिस्से तक जापान नाइन, इनफैक्ट 1945 तक जापान डोमिनेट करता रहा। वो तो यूएस ने एटॉमिक बॉम्ब्स गिरे तब जाकर जापान ने अनकंडीशनल सरेंडर किया, क्योंकि एटॉमिक बॉम्ब्स के आगे वो सर्वाइव नहीं कर सकता था। ठीक है, और जर्मनी भी धीरे-धीरे जो है वो 43 के बाद हारता जा रहा था। एक कारण ये भी था कि उसके एलाइज अब कमजोर होते जा रहे थे जापान के। ठीक है, यानी 43 के बाद आप ये मानेंगे कि जो एक्सिस शक्तियां हैं वो धीरे-धीरे डिक्लाइन पे थी वर्ल्ड वॉर टू में, है ना। जिसका एक श्रेय दिया जाता है कि जर्मन एनिग्मा कोड जो है वो तोड़ लिया गया था और जर्मन जितने भी प्लान्स हैं उनके बारे में एलाइज को खबर लग जाती थी। ठीक है, कोवेंट्री अटैक्स एक एग्जाम्पल बनता है उसका, कभी मैं आपको बताऊंगा एनिग्मा के बारे में क्या है एनिग्मा, लेकिन आज हमें जापान के बारे में समझना है। तो देखिएगा पहला पॉइंट क्या है, Japan's unconditional surrender to the allied powers in August nineteen, चौदह अगस्त 1945 को जापान ने अनकंडीशनल सरेंडर किया। The United States military occupied the defeated nation and began a series of far reaching reforms for the reconstruction of the country by reducing the power of the military and breaking up the largest Japanese business conglomerates, जिनको कहते हैं ज़ाइबात्सु। ठीक है, अब देखिए यहां पर हुआ क्या, जापान ने सरेंडर किया। जापान की शक्ति किसमें निहित थी? जापान इतना शक्तिशाली हुआ क्यों? दो चीजें, जापान ने अपने आप को इंडस्ट्रियलाइज किया, यानी कि जापान की, जापान के खुद के, यानी कि नेशनल थी वो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस ही, लेकिन जापान के जापानीज नेशनैलिटी के लोगों की अपनी खुद की जो है वो बड़ी इंडस्ट्रीज थी, जिसमें से 16 टोटल कॉन्ग्लोमरेट्स हैं। कॉन्ग्लोमरेट्स यानी कि फैमिलीज द्वारा चलाए गए बड़े इंडस्ट्रीज, यानी जुड़कर चलाए गए बड़े इंडस्ट्रीज। 16 बड़े ऐसे कॉन्ग्लोमरेट्स हैं, उनमें से 4 मुख्य हैं। ठीक है, इन सो-, 16 जो कॉन्ग्लोमरेट्स हैं इनको जापानीज में ज़ाइबात्सु कहते हैं, और यही ज़ाइबात्सु जो है वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की बैक थी, कहां पर? जापान में। और ये ट्रेडिशनली रिच जो है वो पुरानी एरिस्टोक्रेसी से, ये जो फ्यूडल सिस्टम से जुड़े हुए जापानीज जो रिच मर्चेंट्स या मान लीजिए जो पुरानी इन्फ्लुएंशियल फैमिलीज हैं वही हैं ये, क्योंकि सम ऑफ द इन ज़ाइबात्सु में से सम ऑफ द इंडस्ट्रीज जो है वो सेवनटीन्थ सेंचुरी या इनफैक्ट उससे भी पहले से एस्टेब्लिश थी, राइट। फॉर एग्जाम्पल जैसे मित्सुबिशी है, राइट, ये बहुत पुरानी इंडस्ट्री है, मतलब ग्रुप ऑफ काफी सारी इंडस्ट्रीज हैं उसमें, मित्सुबिशी में कॉन्ग्लोमरेट है, राइट। तो सबसे पहला काम यूएस को अगर अपना कंट्रोल जापान पर एस्टेब्लिश करना है, सो यूएस को क्या करना पड़ेगा? यू-, यूएस और अलाई शक्तियों को कोशिश करनी पड़ेगी कि जापान की इकोनॉमी रिकवर ना हो, जिस तरह वर्ल्ड वॉर वन के बाद जर्मनी की इकोनॉमी रिकवर हो गई और जर्मनी फिर से सशक्त हो गया। इसीलिए तो इस बार जर्मनी को आपस में बांट लिया गया और जर्मनी के पूरे एडमिनिस्ट्रेशन को ब्रिक बाय ब्रिक जो है वो खत्म कर दिया गया। Brick by brick brick by brick कहने का मतलब जो पूरा नाजी पार्टी द्वारा जो एस्टेब्लिश पूरा का पूरा एडमिनिस्ट्रेशन था उसको बिल्कुल खत्म कर दिया गया। नया एडमिनिस्ट्रेशन, पूरा का पूरा एडमिनिस्ट्रेशन ही चेंज कर दिया गया जर्मनी का। लेकिन जापान में ऐसा करना मुमकिन नहीं था। धीरे धीरे मैं कारण समझाऊंगा, लेकिन सबसे पहले हम ये देख रहे हैं कि एलाई शक्तियों को करना क्या है, और उसको समझने के लिए ये समझते हैं कि जापान की शक्ति कहाँ निहित थी। तो सबसे पहले तो जापान की शक्ति निहित है उसके कॉन्ग्लोमरेट्स में, जो कि जापान को इंडस्ट्रियल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है, जापान को रेवेन्यू देती है। और उस इतना इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से जो जापान में रेवेन्यू इकट्ठा हुआ है, उस रेवेन्यू के जोर पे जापान ने एस्टेब्लिश करी मिलिट्री। अब जो जापानीज वॉरियर्स हैं सामुराई, सामुराई को लेकर फ्यूडल पीरियड से ही सामुराई का एक कोड रहा है कि हमें युद्ध में या तो मर जाना है या तो जीतना है, तीसरी कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। अगर आप हार गए तो हारी हुई कंडीशन में आपको खुद की जान लेनी पड़ेगी। जापानीज सामुराई का कोड कुछ ऐसा है, ठीक है। सो वहां की मिलिट्री जो है वो सामुराई के कोड से तार तार है, भरी हुई है और बहुत प्राउड मिलिट्री है। तो मिलिट्री जापान की बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। डिसिप्लिन जापान में भर भर के है क्योंकि उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन ही जर्मनी का उठाया। तो बहुत डिसिप्लिन्ड लोग हैं, सोसाइटी बहुत सुलझी हुई सोसाइटी है जापान की, ठीक है। इंडस्ट्रीज जापान की बहुत स्ट्रांग है। तो सबसे, और एडमिनिस्ट्रेशन जापान का बहुत स्ट्रांग है। क्यों? क्योंकि लोग बहुत ज्यादा डेडिकेटेड हैं। जिस तरह ब्रिटेन में ब्यूरोक्रेसी का माहौल है, मल्टी पार्टी सिस्टम की वजह से करप्शन, देखिए मल्टी पार्टी सिस्टम से डेमोक्रेसी को फायदा भी होता है लेकिन करप्शन भी बहुत बढ़ता है। इसीलिए बहुत सारे डिक्टेटरशिप्स जो कि अपने देश के लिए भला करना चाहते थे उन्होंने मल्टी पार्टी सिस्टम खत्म किया, ठीक है। इजिप्ट के नासिर हो गए और हिटलर शुरुआत में वो अपने देश की इकोनॉमी को रिकवर करवाना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने मल्टी पार्टी सिस्टम हटाया, क्योंकि मल्टी पार्टी सिस्टम करप्शन को बढ़ावा देता है, जिस तरह यूके का मल्टी पार्टी सिस्टम करप्शन को बढ़ावा देता है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि सिंगल पार्टी सिस्टम बहुत अच्छा है, सिंगल पार्टी सिस्टम भी कुछ हद तक ठीक है, फिर उसके बाद वो भी एक क्वेश्चन मतलब प्रॉब्लमेटिक है, सिंपल सी बात है, क्योंकि डेमोक्रेसी नहीं है ना, वो डेमोक्रेटिक नहीं है। सिंगल पार्टी सिस्टम कैसे डेमोक्रेटिक हो गया, ठीक है। मल्टी पार्टी सिस्टम जो है वो होना ही चाहिए, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो बहुत सशक्त था जापान का, क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड थे। और फ्यूडल टाइम से ही जापानीज जो लोग हैं, जापानीज जो भी अफसर होते हैं, वो अपनी हायरार्की में बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड होते हैं, और आज भी है ऐसा, ठीक है। सो बेसिकली कहने का मतलब ये कि अगर यूएस को जापान को बड़ी शक्ति नहीं बनने देना, ठीक है, तो जापान की इंडस्ट्रीज को डिसॉल्व करना पड़ेगा, ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज को। दूसरा, जापान की पूरी मिलिट्री को डिसबैंड करना पड़ेगा। और तीसरा, जापान के एडमिनिस्ट्रेशन को, जो पुराना एडमिनिस्ट्रेशन, पुराना जो सोशल स्ट्रक्चर है, ठीक है, पुरानी जो ट्रेडिशनल फिलॉसफीज है, इनफैक्ट जो धर्म है शिंटो, उस तक को खत्म करना पड़ेगा जापान के। ठीक है, और वही एग्जैक्टली यूएस ने किया भी। लेकिन यहां पर यूएस को एक बात और ख्याल रखनी है कि जापान पे वो इतना ज्यादा जो है वो अत्याचार ना कर दे कि जापान यूएसएसआर के हाथ में आ जाए। यही तो फाइन लाइन है ना, ठीक है, क्योंकि जापान के पास वेल डिसिप्लिन्ड जनता है और जापान के पास जो है वो मतलब वो जनता इतनी जागरूक है कि उनके पास इस तरह का एप्टीट्यूड है कि वो इंडस्ट्रियली रेवोल्यूशनाइज अपने आप को कर लेंगे जल्दी, जो कि भारत में नहीं था उस समय। भारत में मेजॉरिटी जनता का उस तरह का एप्टीट्यूड नहीं था, लेकिन जापान में मेजॉरिटी या एक बड़ी संख्या, नॉट मेजॉरिटी लेकिन एक सब्सटेंशिएटिव संख्या का एप्टीट्यूड इस तरह का था। एप्टीट्यूड कहने का मतलब कि उनकी ऑलरेडी विचारधारा इस तरह की थी कि उनको जो है वो वेस्टर्न आइडियाज बहुत आसानी से वो वेस्टर्न आइडियाज में सिंक हो जाएंगे और इंडस्ट्रियली अपने आप को रेवोल्यूशनाइज कर देंगे। एक ये बहुत बड़ा कारण है कि जापान, क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू के दौरान, वर्ल्ड वॉर टू के बाद जापान और भारत की स्थिति कंपेरेबल थी, तो जापान इतनी जल्दी रिकवर कैसे कर गया और भारत क्यों नहीं कर पाया? क्योंकि जापान के लोग जो है वो वेस्टर्नाइजेशन जो पॉलिसी, जो वेस्टर्नाइजेशन की पॉलिसीज थी उसके प्रति रिसेप्टिव थे। और दूसरी बात, जापान की जो स्ट्रेटेजिक प्लेसमेंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट थी, क्योंकि जापान के रास्ते, जापान के रास्ते पूरे के पूरे ईस्ट एशिया की, ईस्ट एशिया के ऊपर यूएस जो है वो अपना डोमिनेशन क्रिएट करवा सकता है, मार्केट पे डोमिनेशन, ठीक है, बशर्ते चाइना एक बड़ी शक्ति के रूप में ना उभरे, क्योंकि नाइनटीन फिफ्टीज में अभी चाइना एक बड़ी शक्ति नहीं थी, चाइना खुद अपने सिविल वॉर्स में उलझा हुआ था, है ना। तो यूएस की पॉलिसी ये थी कि जापान को जल्दी से जल्दी हम इंडस्ट्रियलाइज करेंगे फिर से, ठीक है, ताकि जापानीज लोग जो हैं वो हमारे कंट्रोल में आ जाएं, डेमोक्रेसी कंट्रोल में आ जाएं। 46 में ही इलेक्शन करवा के 46 में प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया था जापान में, और जापान में 46 के बाद ही जो है वो डेवलपमेंट शुरू हो गई थी, ताकि वो कम्युनिज्म के प्रति ना जाए। एंड इनफैक्ट जापान में महिलाओं को वोट देने की, जापान में इतनी जल्दी यूएस ने, यूएस ने जापान में इतनी जल्दी डेवलपमेंट करवाया कि 1946 में जो इलेक्शन हुए जापान में, उसमें महिलाओं ने वोट दिया है और बड़ी संख्या में महिलाएं पार्लियामेंट में मेंबर्स भी बनी हैं, यानी कि मिनिस्टरल पोस्ट तक भी पहुंची हैं।
सो दैट मीन्स, और ऐसा किया कैसे? यूएस ने अपने देश से ऐसी फेमिनिस्ट वर्कर्स को जापान में जो है वो बुलाया और जापान में उनसे जो है वो सोशल वर्क करवाया और जो जापान की महिलाएं उनको जागरूक करवाया। और जापान के पुरुषों ने अपोज नहीं किया, जबकि जापान की सोसाइटी बहुत ज्यादा मेल डोमिनेट सोसाइटी रही है। तो समझ रहे हैं जापान पर कितनी जल्दी जो है वो वेस्टर्नाइजेशन थोपा गया और बहुत जल्दी, बहुत जल्दी से जो है वो वेस्टर्नाइजेशन करवाया गया जापान में कि एक ही साल के अंदर इलेक्शन भी हो जाए डेमोक्रेटिक, महिलाएं वोट भी दें और बड़ी संख्या पे महिलाएं बड़ी संख्या में वोट दें और बड़ी संख्या में महिलाएं मिनिस्टर्स भी बने। तो ऐसा कैसे पॉसिबल था? ऐसे यूएस ने किया। इसका मतलब ये नहीं है कि सारे एफर्ट्स यूएस के थे, जापान की जनता भी रिसेप्टिव थी, वो भी थोड़ा मॉडर्नाइजेशन के प्रति रिसेप्टिव थे, ठीक है। सो धीरे धीरे जो है वो, अभी आपको लग रहा होगा कि ये सब मैंने क्या बातें बता दी आपको, धीरे धीरे सब क्लियर हो जाएगा, जुड़े रहिए, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा। सो सबसे पहला पॉइंट क्या कि यहां देखिएगा, इस पॉइंट को फिर से पढ़ लेते हैं पूरे को। After Japan's unconditional surrender to the Allied powers in August 1945, the United States military occupied the defeated nation and began a series of far-reaching reforms. किस तरह के रिफॉर्म्स? सोशल रिफॉर्म्स। सोसाइटी में महिलाओं की स्थिति सुधारने के लिए यूएस ने अपने देश से फेमिनिस्ट जो है वो वर्कर्स को बुलाया, ठीक है, ताकि जो एक्सीडिंगली मेल डोमिनेटिंग जो सोसाइटी है फ्यूडल ऑर्डर से चली आ रही, जापान की उस सोसाइटी में जो है वो इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, फ्रीडम की भावना, ये सब जो है वो, ये सारी आइडियोलॉजी, ये सारी पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज जो है वो इंड्यूस की जाए जापान में। दूसरी चीज़, जापान का एजुकेशन सिस्टम सुधारा गया, हाई स्कूल तक की एजुकेशन जो है वो मैंडेटरी कर दी गई, ठीक है, और सभी महिलाएं और पुरुष सभी जो है वो एजुकेशन ले सके। सो सैनिटेशन सुधारा गया, ठीक है, रोजगार जो है वो बढ़ाया गया। जो ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज है उनको स्ट्रिप करके यूएस ने अपनी इंडस्ट्रीज यहां पर एस्टेब्लिश करी, लेकिन जापानीज लोगों को जो है वो इंजीनियरिंग भी सिखाई, वेस्टर्न तर्ज की सारी एजुकेशन जो है वो जापान में ऑलरेडी पढ़ाई जा रही थी, लेकिन उसको एस्केलेट किया उस पूरे प्रोसेस को। So far reaching reforms for the reconstruction of the country. और क्यों किया गया? ताकि जापान की इकोनॉमी जल्दी रिकवर करे, और अगर जापान की इकोनॉमी जल्दी रिकवर करेगी सो दैट मींस वो ज्यादा से ज्यादा डिपेंडेंट होगी किस पर? यूएस पर, ठीक है। और अगर वो इकोनॉमी ज्यादा से ज्यादा यूएस पर डिपेंडेंट होगी तो वो किसकी तरफ रुझान नहीं रखेगी अपना? यूएसएसआर के प्रति। और यूएस मेड श्योर कि कम्युनिस्ट पार्टियां ये सब जो है वो आइडियोलॉजीज वहां पर ना चले, तो एंटी कम्युनिस्ट प्रोपेगेंडा जापान में भर भर के चलाया गया, स्कूलों में पढ़ाया गया, फिल्में बनाई गई, इस तरह की एड कैंपेन्स चले, पोस्टर छपे एंटी कम्युनिस्ट, ताकि यूएसएसआर का असर जापान पे ना पड़े, ठीक है।
For the reconstruction of the country by reducing the power of military, military शक्ति, जापान की मिलिट्री को पूरी तरह डिस्पेंड कर दिया गया। जापान में काफी लंबे समय तक तो पुलिस ही रही है, ठीक है, और यूएस के सोल्जर्स रहे और जापान के अपनी नेटिव जो है वो पुलिस रही, वही जो है वो आर्मी का काम कर रही थी। लेकिन अब मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जाकर जापान ने एक काफी स्ट्रांग और जापान काफी स्ट्रांग मिलिट्री जो है वो जापान ने अपनी बनाई है और जापान काफी ज्यादा खर्चा कर रहा है किस पे, अपनी जीडीपी का काफी बड़ा हिस्सा जो है वो डिफेंस में लगा रहा है प्रेजेंट डे सिचुएशन में। लेकिन उस समय जापान की मिलिट्री जो है वो पूरी तरह खत्म कर दी गई थी। जापान के नेटिव्स को पुलिस में भर्ती किया जाता था और मिलिट्री थी किसकी, यूएस की और यूएन के पीस कीपिंग फोर्सेस कुछ हद तक, ठीक है, ताकि अन्य एलाइज को ऐसा ना लगे कि हमें जापान का हिस्सा नहीं मिल रहा है, ठीक है। And breaking up the largest Japanese business, Japanese जो कॉन्ग्लोमरेट हैं जिनको जाइब जाइबत्सु कहा जाता है, उनको डिसबैंड कर दिया गया, उनको छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया गया। ऐसा नहीं कि पूरा खत्म कर दिया गया, उनको छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया गया ताकि उनका सपोर्ट बना रहे, लेकिन जो मोनोपोली है वो यूएस की इंडस्ट्रीज की रही, ठीक है। जो अपर लेवल की इंडस्ट्रीज थी वो, यानी कि मान लीजिए जैसे कोका कोला जो है वो इंडिया में काफी सारे प्रोडक्ट्स बेच रहा है, जैसे कि फैंटा है, सेवन अप वगैरह है, ये सब कोका कोला बेच रहा है इंडिया में, लेकिन ये है तो किसके, यूएस के। कोका कोला, कोका कोला का हेडक्वार्टर कहाँ है, यूएस में है, राइट। और वो इंडिया में कई सारे प्रोडक्ट्स बेच रहा है, not just these Minute Maid वगैरह, काफी सारी चीजें बेच रहा है, ठीक है। और जब कोका कोला पहली बार भारत में आया था 91 के बाद, उसने भारत में आकर भारत में प्रचलित जो इंडिजिनस कोला कंपनीज थी उनको एक्वायर किया था, वही हुआ, ठीक है। वैसे मैं आपको 91 के बाद जो ग्लोबलाइजेशन है और ग्लोबलाइजेशन के बाद भारत में क्या हुआ और किस तरह वेस्टर्न जो इंडस्ट्रीज है उन्होंने उन्होंने भारत की इंडस्ट्रीज को एब्जॉर्ब किया, वही कुछ जो है वो जापान में भी हुआ, वो मैं आपको अलग सेशन में समझाऊंगा, ठीक है। लेकिन जापान में जापान की इंडस्ट्रीज को डिसबैंड किया गया, पूरी तरह नहीं, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशंस जो है वो तो लोकल लोगों के पास ही है, राइट। सो डिस्ट्रीब्यूशंस रखे, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग यूएस ने अपने हाथ में ली, ठीक है। और जापान के साथ रिलेशन अच्छे बनाए रखने इसलिए भी जरूरी थे कहीं कि कहीं जो है वो जापान यूएसएसआर के साथ ना जुड़ जाए, और इसीलिए जापान का जो शासक है, जापान का जो एम्परर था, उसके खिलाफ वॉर क्राइम के जो है वो वॉर, जो कि जापान ने वॉर क्राइम्स किए हैं साउथ ईस्ट एशिया में, वो जो केस ट्रायल्स हुए उसमें राजा को जो है वो सजा नहीं हुई। क्यों? क्योंकि अगर किंग को सजा दी जाएगी तो जनता जो है वो यूएस के खिलाफ हो जाएगी, और जापान की जनता का सपोर्ट ही तो चाहिए था यूएस को। तो यूएस ने जापान पर एटॉमिक बॉम्ब्स भी गिरे, यूएस ने जापान के शहरों पे नॉट एटॉमिक बॉम्ब्स लेकिन अन्य डिस्ट्रक्टिव बॉम्ब्स भी गिराए, ठीक है, एक्सप्लोजिव।
शहर के शहर जो है वो जापान के खत्म हुए, लाखों के हिसाब से जापान की पॉपुलेशन मरी। और फिर जापान ने एक ही, जापान में एक ही साल में यूएस ने ऐसा प्रोपेगेंडा चलाया कि मैक्सिमम जापान की जनता जो है वो यूएस के फेवर में आ गई और यूएसएसआर के अगेंस्ट हो गई। ठीक है, ऐसा खेल रचा जापान में यूएस ने। नेक्स्ट देखिएगा, However, growing concern over communist power in East Asia, particularly the success of Chinese Communist Party in its struggle against Chiang Kai-shek's nationalist forces, led the United States to increasingly focus on economic recovery and political rehabilitation of Japan. देखिए 1946 से 49 तक जो है वो सिविल वॉर में उलझा रहा जापान चाइना, और 49 में पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना की घोषणा कर दी किसने? माओ जेडोंग ने, जिसको रिकॉग्निशन नहीं मिली किनके द्वारा? यूएस द्वारा। यूएस ने किसको रिकॉग्निशन दी? ताइवान स्थित चियांग काई शेक की सरकार को। ये मैंने आपको पिछले सेशन में समझा दिया एक में, ठीक है। लेकिन बड़ा मतलब कॉन्सेप्ट ये है कि जो कम्युनिज्म है वो कहां पर फैल गया था? अब कम्युनिज्म जो है वो यूएसएसआर में तो था ही, यूएसएसआर के बाद चाइना में, और अब चाइना के बाद जो है वो कोरिया में उसका खतरा था। अब कोरिया के बाद अगला जो है वो शिकार जापान बनने जा रहा था, ठीक है। जापान के बाद जो है वो नीचे ताइवान, ताइवान के बाद जो है फिर नीचे इंडो चाइना है, ठीक है। इंडो चाइना के इधर जो है वो बर्मा, बर्मा के बाद इंडिया, ठीक है, नीचे जो है वो डच ईस्ट इंडीज। ऐसे तो सारा साउथ ईस्ट एशिया जो है वो यूएसएसआर के कंट्रोल में आ जाएगा। मैंने बोला ना डोमिनो थ्योरी, अगर एक देश जो है वो कम्युनिज्म में कन्वर्ट हुआ तो उसके पड़ोसी देश भी हो जाएंगे, ठीक है। तो यूएस ऐसा नहीं चाहता था कि ऐसा हो, इसीलिए यूएस ने जो है वो जापान की इकोनॉमी को जल्दी से जल्दी रिकवर करने की कोशिश करी, ठीक है। Economic recovery and political rehabilitation, कहने का मतलब अपने हिसाब से रिहेबिलिटेशन करने का मतलब क्या होता है कि कोई व्यक्ति जो है वो, मान लीजिए किसी व्यक्ति को चिट्टे का जो है वो नशा है, आदत है, लत है, तो उसको रिहेबिलिट, रिहेबिलिटेट करने की मतलब क्या है कि उसकी वो लत जो है वो छुड़वाई गई, यानी कि उस व्यक्ति की ब्लड केमिस्ट्री से स्मैक को या हेरोइन को बाहर निकाला गया, यानी उस व्यक्ति का जो पूरा नर्वस सिस्टम है वो अब स्मैक पर डिपेंडेंट या हेरोइन पर डिपेंडेंट ना रहे, इस ठीक है, तभी कहेंगे ना कि वो रिहेबिलिटेट हो गया। यानी मान लीजिए जैसे इंडियन जो जस्टिस सिस्टम है वो सजा क्यों देता है या सजा किस इंटेंशन से देता है कि जो सजा, सजा प्राप्त करने वाला जो व्यक्ति है उसके अंदर का क्रिमिनल इंटेंशन खत्म हो, वो रिहेबिलिटेट हो, ना कि उसको टॉर्चर दिया जाए। शारीरिक टॉर्चर, टॉर्चर ना देकर मेंटली रिहेबिलिटेट करने का काम होता है जस्टिस का।
तो यहां पर पॉलिटिकल रिहेबिलिटेशन का मतलब यह है कि कम्युनिज्म, सोशलिज्म की जो आइडियोलॉजी जापान में यूएसएसआर द्वारा या सोवियत यूनियन द्वारा फैला दी गई है, वो धीरे-धीरे जो है वो सिस्टमैटिक अप्रोच से, किस सिस्टमैटिक अप्रोच से कि पूरा का पूरा एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो कैपिटलिस्ट राष्ट्रों में जैसा है उस तरह का जो है वो पूरा एडमिनिस्ट्रेशन एस्टेब्लिश किया जाए, ब्यूरोक्रेसी वाला, ठीक है। दूसरा जो स्कूलिंग सिस्टम है वहीं से ही कम्युनिज्म के खिलाफ पढ़ाया जाए ताकि धीरे-धीरे जो है वो कम्युनिज्म की आइडियोलॉजी जनरेशन दर जनरेशन खत्म हो जाए। इसको कहा गया पॉलिटिकल रिहेबिलिटेशन ऑफ जापान, ठीक है। और यूएस जो है वो जापान को अपने अकॉर्डिंग मोल्ड करे, जापान की जनता में जो पॉलिटिकल अवेयरनेस है वो यूएस अपने अकॉर्डिंग मोल्ड करे, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, now in this reverse course, इसको रिवर्स कोर्स कहा गया। रिवर्स कोर्स क्यों कहा गया? क्योंकि जापान को, जापान की आइडियोलॉजी को पूरी तरह चेंज कर दिया गया। बहुत ज्यादा मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है, एक ही साल के अंदर फीमेल्स को वोटिंग राइट देना, फीमेल्स की सिचुएशन को सुधार देना, ठीक है। इसको रिवर्स कोर्स इसीलिए कहा गया क्योंकि जापान की जो सोशल स्ट्रक्चर है, जापान में जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज हैं, जापान की जो इकोनॉमिक सिस्टम था उसको पूरी तरह बदल दिया गया एक ही साल के, मतलब कोशिश की गई कि जल्दी से जल्दी बदले, लेकिन पहले साल में 1946 तक काफी बड़ा बदलाव आ गया। ऑब्वियसली इंफ्रा सुधरने में थोड़ा समय तो लगा, 5-7 साल का। खतरा यह था कि सीसीपी धीरे-धीरे जीतता जा रहा था चाइना में, और 49 में फाइनली सीसीपी ने पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना की घोषणा कर दी, है ना। नाउ नेक्स्ट चीज अब आता है आपका supreme commander of allied powers, SCAP, ठीक है। So supreme commander of allied powers जिसको स्कैप कहा गया, अब स्कैप के हाथ में जापान को छोड़ा गया, ठीक है। स्कैप कौन है मैं आपको बताता हूं। जनरल डगलस मैकआर्थर जो कि फील्ड मार्शल था फिलीपींस की कॉलोनी का, यूएस की जो फिलीपींस की कॉलोनी है वहां पर 1937 के बाद फील्ड मार्शल की पोस्ट पे था। एक 5 स्टार जो है वो मिलिट्री रैंक रखने वाला व्यक्ति था डगलस मैकआर्थर, यानी काफी डेकोरेटेड सोल्जर था यूएस आर्मी का, यूएस मिलिट्री का, ठीक है। उसके, उसको पोस्ट दी गई क्या, supreme commander of allied powers, ठीक है। वर्ल्ड वॉर, वर्ल्ड वॉर 2 के दौरान भी और वर्ल्ड वॉर 2 के बाद उसके पास ये पोस्ट रही एससीएपी, ठीक है। इसके जिम्मे जो है वो जापान को छोड़ा गया और जापान को रिहेबिलिटेट करने का काम किसको दिया गया, डगलस मैकआर्थर को दिया गया। और इसे सबसे पहले क्या किया, जापान की मिलिट्री को किया डिसबैंड, जापान की मिलिट्री किसी काम की नहीं रही, ठीक है। और स्टेशन किया गया यूएस की आर्मी को वहां पर, ठीक है, एज एन आर्मी यूएस की आर्मी स्टेशन की गई, ठीक है। और डगलस मैकआर्थर की थियोरी ये थी, या डगलस मैकआर्थर की अप्रोच ये थी कि हमें स्ट्रेंथन करना है जापान को लेकिन पनिश नहीं करना।
क्योंकि जापान को अगर हमने पनिश किया तो जापानीज लोग जो है वो यूएसएसआर के प्रति सिंपैथी बरतना शुरू कर देंगे। और अगर डोमिनो थ्योरी को नहीं लागू करवाना, यानी साउथ ईस्ट एशिया में कोई एक देश एटलीस्ट ऐसा स्ट्रांग रखना है जो कि कैपिटलिस्ट ब्लॉक का ब्लॉक का जो है वो एक बहुत वफादार बनकर रहे और कम्युनिस्ट शक्ति को फार ईस्ट में कंट्रोल्ड रखे, तो जापान वो ऐसा देश बन सकता था, क्योंकि जापान के पास पोटेंशियल था क्या करने का, अपने आप को इंडस्ट्रियली रेवोल्यूशनाइज करने का। क्योंकि मैंने बोला ना कि वहां की जनता में ऑलरेडी एप्टीट्यूड है इंडस्ट्रियल या वेस्टर्न कल्चर के प्रति, ठीक है। सो स्ट्रेंथनिंग करने का, पनिश नहीं करने का। What would become a key cold war ally, और कोल्ड वॉर के बीच, कोल्ड वॉर के दौरान जापान जो है वो की अलाय बनेगा किसका, यूएसए का, क्योंकि जापान है इधर, यूएसएसआर जो है वो कम्युनिस्ट शक्ति, साउथ कोरिया कम्युनिस्ट शक्ति, चाइना कम्युनिस्ट शक्ति, इंडो चाइना में भी नॉर्थ वियतनाम कम्युनिस्ट शक्ति, ठीक है, और बाकी देशों में भी रुझान कम्युनिज्म का ही बढ़ रहा है, बर्मा में, लाओस, थाईलैंड, कंबोडिया, ठीक है, डच ईस्ट इंडीज, इनमें भी जो है वो ऐसा ऐसा ना हो कि इन सारे देशों में कम्युनिज्म फैल जाए और इवेंचुअली भारत में भी। तो जापान के रास्ते इन सारे देशों को कम्युनिज्म, जापान के रास्ते रोका जा सकता है कि ये सारे देशों में कम्युनिज्म ना फैले। और कैसे रोका जा सकता है? जापान की इकोनॉमी को सुदृढ़ कर दें ताकि जापान जो है वो एक प्रोड्यूसिंग देश बन जाए और जापान का एक्सपोर्ट जो है वो साउथ ईस्ट एशिया में बढ़े, ठीक है ना। After repulsing the communists from South Korea, the US started working toward making Japan a prosperous Cold War ally. ठीक है, देखिए जिस तरह जापान जो है वो साउथ ईस्ट एशिया में अपने साउथ ईस्ट एशिया में जो है वो एक बड़ा प्रोड्यूसिंग राष्ट्र के रूप में डेवलप हुआ, उसी तरह साउथ कोरिया। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बताऊं, भारत में इस समय साउथ कोरिया और जापानीज दो ऐसी कंपनी है जिनकी सबसे ज्यादा गाड़ियां बिक रही हैं, सुजुकी, होंडा, ह्युंडई। ठीक है, how you write Hyundai, I know how to write Hyundai, ठीक है, लेकिन सुजुकी, होंडा एंड ह्युंडई, ठीक है, ये क्या है? सुजुकी और होंडा जापान की है, ह्युंडई किसकी है? साउथ कोरिया की है। इनके प्रोडक्ट्स सबसे ज्यादा, इनकी गाड़ियां जो है वो शुरुआत में भी और सबसे ज्यादा बिकी भारत में, ठीक है। उससे पहले सुजुकी की गाड़ियां जब बिकनी भारत में शुरू हुई, उससे पहले यूएस की गाड़ियां भारत में बिकती थी और इंडिया में भी कुछ ऐसी प्रीमियर और टाटा जैसी जो कंपनीज थी वो अपने व्हीकल्स प्रोड्यूस कर रहे थे, बना रहे थे, लेकिन बड़े लेवल पर, क्योंकि देखिए भारत में कार मार्केट को डोमिनेट कर रहा है मारुति सुजुकी, इसमें सुजुकी एक बड़ा हिस्सा रखता है, राइट। सो पॉइंट मेरा ये है कि साउथ ईस्ट एशिया में जो बड़ी टेक्नोलॉजी है, क्या भारत में चाइना मेड गाड़ियां बिकती हैं?
ऐसा तो है नहीं कि चाइना के पास अपने खुद के जो है वो मोटर इंडस्ट्रीज नहीं है, लेकिन क्या भारत में, भारत में चाइना के छोटे छोटे प्रोडक्ट बहुत कुछ बिक रहे हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स सबसे ज्यादा चाइना का बिक रहा है भारत में, पहले जापान का बिका करता था। अब वो दिन भी दूर नहीं है कि चाइना की गाड़ियां भी भारत में बिकनी शुरू हो जाएंगी। लेकिन ये कैसे हो सका कि साउथ ईस्ट एशिया में जो इलेक्ट्रॉनिक्स और जो मोटर की टेक्नोलॉजी है, जो हैवी इंडस्ट्रीज हैं, वो सब चीजें जो है वो जापान से आई। US made sure of it, ठीक है। यूएस ने इसीलिए जापान को इंडस्ट्रियलाइज किया ताकि पूरे के पूरे साउथ ईस्ट एशिया में टेक्नोलॉजी का आवंटन जो है वो जापान करे, क्योंकि यूएस से टेक्नोलॉजी ईस्ट में लेकर आना महंगा पड़ता है और इसीलिए ईस्ट में जो है वो एक स्थायी शक्ति ऐसी चाहिए थी एलाइज फोर्सेस को, या एलाइज में से जो सबसे स्ट्रांग है यूएस उसको, ताकि उसका एक एलाय जो है वो साउथ ईस्ट एशिया या ईस्ट में रहे, ताकि ईस्ट की इकोनॉमी को कंट्रोल किया जा सके। इसके द्वारा, कैपिटलिस्ट द्वारा। I hope ये फंडा आपको समझ आ रहा है, ठीक है। धीरे धीरे क्लियर हो जाएगा अगर नहीं आया समझ तो। आगे बढ़ते हैं। Now negotiated primarily by John Foster Dulles, ठीक है। अब देखिए जॉन फॉस्टर डलेस जो है वो बहुत सीनियर जो है वो यूएस के डिप्लोमेट रहे हैं और पॉलिटिशियन रहे हैं। In 1950 and 1951 the Treaty of San Francisco ended the state of war between Japan and 47 of the Allies. Most nations allied with Soviet Union refused to sign. कौन कौन से, खास तौर पर पोलैंड और चेकोस्लोवाकिया और सोवियत और यूएसएसआर, ठीक है। यूएसएसआर, पोलैंड और चेकोस्लोवाकिया ने साइन करने से मना कर दिया था। किस पे? 1950 में हुई जो 1950 में जो सैन फ्रांसिस्को की ट्रीटी हुई है, जिसके तहत जापान वर्ल्ड वॉर टू का जो युद्ध है वो ऑफिशियली जापान के प्रति जो है वो ऑफिशियली खत्म हुआ, या एलाइज और जापान में वर्ल्ड वॉर टू के बाद जो ऑफिशियल ट्रीटी है वो 1952 में जाकर, 1950 और 51 में जाकर हुई सैन फ्रांसिस्को में, जिसमें 47 अलाइज कंट्रीज ने उसको रेटिफाई किया, साइन किया, ठीक है। भारत और इटली जो है वो गए नहीं थे और कुछ देशों को बुलाया नहीं गया था, जैसे चाइना को जो है वो बुलाया नहीं गया था क्योंकि वहां पर कम्युनिस्ट पार्टी एस्टेब्लिश हो गई थी, ठीक है। और इजराइल भी जो है वो दूर ही रहा था इस ट्रीटी से, ठीक है। नाउ ये पॉइंट फिर से पढ़ते हैं। Negotiated primarily by John Foster Dulles, और ये ट्रीटी नेगोशिएट किसने करी है? जॉन फॉस्टर डलेस ने, ठीक है। सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट भी रहे हैं ये कुछ time. In 1950 and 1951, Treaty of San Francisco ended the state of war between Japan and 47 of allies. Most nations allied with Soviet Union refused to sign, और खास तौर पे पोलैंड और चेकोस्लोवाकिया। बाकियों को, कई एलाइज को तो बुलाया ही नहीं गया था, जिनको बुलाया गया था यूएसएसआर, पोलैंड, चेकोस्लोवाकिया, इन तीनों ने मना कर दिया था साइन करने से। इटली और भारत ने साइन करने से मना किया था, चाइना और इसराइल को बुलाया नहीं गया था, ठीक है। Concluded the American occupation and excused Japanese from reparations. अब यहां देखिए, जापान के प्रति, जापान को स्ट्रेंथन करना है, जापान को पनिश नहीं करना है, इसलिए जापान को वॉर रेपरेशन देना ही नहीं है। जापान को जो है वो युद्ध में जो नुकसान किया है जापान ने, देखिए थोड़ा बहुत भरपाई जो है वो साउथ ईस्ट एशिया चाइना की करी जापान ने, लेकिन उस बड़े लेवल पर वॉर रेपरेशन जापान ने नहीं दी, एक्सक्यूज कर दिया गया, ठीक है। और यहां पर जो है वो कंक्लूड किया गया कि जापान का एक ऑक्यूपेशन रहा, क्योंकि देखिए 45 से लेकर 50 तक जापान पर कंट्रोल किसका रहा, ऑक्यूपेशन किसका रहा, यूएस का। यूएस की मिलिट्री वहां पर कंट्रोल करके रही, भले ही 46 में इलेक्शन हो गए थे और वहां पर जो है वो जापानीज एडमिनिस्ट्रेशन एस्टेब्लिश हो गया था, और एक कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो जापान ने अडॉप्ट किया था, जो कि बनाया था यूएस के मिलिट्री अफसरों ने ही, राइट। और उस कॉन्स्टिट्यूशन के तहत जापान के शासक को ना ही सजा दी गई, ना ही एग्जीक्यूट किया गया, इनफैक्ट उसको रीइंस्टेट कर दिया गया, लेकिन एक सेरेमोनियल पोस्ट बनाकर जापान के शासक को, हिरोहितो को, ठीक है। तो जापान के प्रति इतना उदार क्यों, और लेकिन जर्मनी को आपस में बांट लिया गया ताकि साउथ ईस्ट एशिया में जापान जो है वो यूएस का एक एक्सटेंशन बन के रहे। कहने का मतलब सारी जो है वो यूएस की इंडस्ट्रीज जो है वो जापान में एस्टेब्लिश हुई, उन्होंने बिजनेस किया। जापान की अपनी खुद की इंडस्ट्रीज भी बहुत डेवलप हुई, लाइक टोयोटा है, ठीक है, होंडा है, टोयोटा है, उसके अलावा सुजुकी है। टोयोटा मैंने अभी थोड़ी देर पहले मेंशन नहीं किया था, अब ध्यान आया मुझे, टोयोटा भी तो है एक बहुत बड़ा एक्सपोर्टर, इनफैक्ट सबसे ज़्यादा ग्लोबली सबसे ज़्यादा गाड़ियां टोयोटा बेच रहा है, ठीक है। और उसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स में जैसे सोनी है, तोशिबा है, ये सारी कहाँ से निकल के आती हैं, जापान से तो निकल रही है ना। तो जापान ने अपनी खुद की जो है वो इंडस्ट्रीज भी डेवलप करी, यूएस की इंडस्ट्रीज भी जापान में एस्टेब्लिश हुई, और साउथ ईस्ट एशिया और ईस्ट एशिया में जापान ने जो है वो एक्सपोर्ट बढ़ाया, ठीक है। और जापान ने अपने आप को जो है वो इंडस्ट्रियली मजबूत किया, लेकिन किसके सपोर्ट से, यूएस के सपोर्ट से। और यूएस ने जापान को ही क्यों सिलेक्ट किया, ताइवान को क्यों नहीं सिलेक्ट किया, इंडो चाइना को क्यों नहीं सिलेक्ट किया, उसके अलग पॉलिटिकल कारण है, ठीक है। क्योंकि इंडो चाइना के पास उस तरह की जनता नहीं है ना। जब मैंने बोला ना जापान की जनता जो है वो वेस्टर्नाइजेशन को रिसीव करने के लिए उनके पास वो एंटीने तैयार हैं कि वो वेस्टर्नाइजेशन को जल्दी रिसीव करें, क्योंकि वो ऑलरेडी एक स्ट्रॉन्ग इंपीरियलिस्टिक शक्ति था और जापान जो है वो ऑलरेडी काफी हद तक वेस्टर्नाइजेशन के तरफ जो है वो जुड़ चुका था, यानी वेस्टर्नाइज हो चुका था। एटलीस्ट सिटीज में तो सिटी में रहने वाले जो लोग हैं जापान के वो तो काफी हद तक वेस्टर्नाइज हो चुके थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नाउ एचिसन, अब एचिसन जो है वो उस समय कौन थे? Secretary of the state. Acheson signed the San Francisco Treaty on September 8, 1951. The same day he and Japanese Prime Minister Yoshida Shigeru, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जापानीज प्राइम मिनिस्टर 1956 में अपॉइंट हुए थे ये, 1946 में, ठीक है, योशिदा शिगेरू, और अपॉइंट, अपॉइंट कहना सही नहीं रहेगा, डेमोक्रेटिकली इलेक्ट हुए थे, और उस इलेक्शंस में महिलाओं ने भी पार्टिसिपेट किया था। सरप्राइजिंगली जापान में, जो कि एक बहुत ज्यादा ट्रेडिशनली मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी है, ठीक है, या थी, समझ रहे हैं आप। तो इस तरह जैसे भारत में ब्रिटेन ने ग्रेजुअली सोसाइटी को मैनिपुलेट किया है, मैकॉले माइन्यूट, फिर वुड डिस्पैच, फिर धीरे धीरे जो है वो भारत की एजुकेशन सिस्टम को जो है वो बदला है। जापान में within years, in the matter of मतलब एक, एक डेकेड भी नहीं, पांच छह सालों के अंदर ही जो है वो जापान का कायाकल्प कर दिया। किसने? यूएस ने। ठीक है, योशिदा शिगेरू और एचिसन ने मिलकर जो है वो साइन किए किस पर? The United States Japan security treaty. और इसके तहत जापान में थॉरली मतलब ऑफिशियली जो है वो स्टेशन किए गए क्या? यूएस के ट्रूप्स, और जापान को अनुमति नहीं दी गई अपनी खुद की सेना बनाने की। जापान में यूएस ट्रूप्स को अपॉइंट किया गया ताकि यूएसएसआर की बढ़ती पकड़, कोरिया पर यूएसएसआर की पकड़ बढ़ रही है, ताकि वो यूएसएसआर और सीसीपी की पकड़ जो है वो चाइना में बढ़ती जा रही है, कहीं वो जापान पर ना अपना कंट्रोल कर ले, इसीलिए यूएस ने अपने सैनिक जापान में जो है वो मतलब असाइन कर दिए, ठीक है, या स्टेशन कर दिए। और किस ट्रीटी के तहत, और जापान ने क्यों अलाउ किया? जापान ने अलाउ किया United States Japan security treaty के तहत। तो अब ये कह सकते हैं कि शुरुआती तीन दशकों में फिफ्टीज, सिक्सटीज और सेवेंटीज जापान पूर्णतः कठपुतली रहा यूएस की। धीरे धीरे जापान ने अपनी इकोनॉमी को रिकवर, इकोनॉमी को रिकवर किया, लेकिन अपनी पॉलिटिकल अथॉरिटी को भी धीरे धीरे जापान ने रिकवर किया। और आज भी कठपुतली नहीं कह सकते हैं, लेकिन एक क्लोज एलाय है यूएस का, यानी कि जापान अगर कोई बड़ा फैसला लेता है तो यूएस से पूछे बगैर नहीं ले सकता। यही सेम बात जो है वो 56 के सुएज क्राइसिस में यूके को जाके समझ आई थी कि अब वो मनमर्जी नहीं कर सकते, उनको यूएस से पूछना ही पड़ेगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, The treaty allowed the United States to station troops in Japan and made the Japanese island into an important facet of America's global containment structure. Global containment structure या इस तरह बोला जाए, जो फार ईस्ट के लिए अमेरिका की पॉलिसी क्या है कि जापान को इंडस्ट्रियलाइज करो, मॉडर्नाइज करो और बाकी देशों को थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज बनाकर रखो, मार्जिनली मॉडर्नाइज करो ताकि उनकी इकोनॉमी केवल इतनी डेवलप हो कि वो कंज्यूमिंग राष्ट्र के रूप में काम करें, प्रोड्यूसिंग राष्ट्र के रूप में काम ना करें। और प्रोड्यूसिंग राष्ट्र जो है वो जापान ही रहे, ठीक है, क्योंकि जापान की जनता को यूएस जो है वो बहुत भली भांति जो है वो अपने कंट्रोल में ले सकता है, ठीक है। और अगर जापान की जनता यूएसएसआर के कंट्रोल में हो जाए तो माहौल दूसरा ही हो जाएगा, ठीक है, जो कि यूएस नहीं चाहता, राइट ना। Following this development, investments of technology and capital flowed into Japan from America. 1951 के बाद बड़े लेवल पर, वैसे 1945 से 1945 से 51 तक जापान के हालात सुधारने में काफी काम हो गए, लेकिन 51 के बाद बड़े लेवल पर जो है वो कैपिटल जापान में शिफ्ट होने लगा, कहां से? यूएस से। Now there on the Japanese economy gradually improved so much so that Japanese economy overtook the Western European countries and became second largest economy. ठीक है, 1970s 80s तक आते आते Japanese economy was second largest economy in the world, overtook Germany, overtook Britain, overtook France. ठीक है, later part of twentieth century, 1970s के बाद, इसलिए कह रहा हूं मैं, ठीक है। It had retained it this distinction and only recently has been surpassed by Chinese economy, but still remains third largest economy. देखिए प्रेजेंट डे में आप देखेंगे तो यूएस सबसे ऊपर, दूसरे पे चाइना और तीसरे पे जापान, ठीक है। ट्वेंटियथ सेंचुरी तक सेकंड रैंक पे जो है वो जापान रहा, लेकिन ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी और जो ला आखिरी के साल हैं ट्वेंटियथ सेंचुरी के, तब चाइना की इकोनॉमी धीरे धीरे रिकवर करी। या आप इस तरह कह सकते हैं मोटे तौर पे कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में चाइना जो है वो सेकंड रैंक पे आ गया एज एन मतलब ग्लोबल इकोनॉमी, सबसे बड़ी ग्लोबल इकोनॉमी। जापान अभी भी तीसरे नंबर पर है। लेकिन अगर आप देखें जो आज हमने समझा है इसके अकॉर्डिंग जापान और यूएस एक ही टीम है, है ना। जो आज हमने समझा इसका मतलब, आज जो हमने समझा है इसका मतलब क्या है कि जापान में जो भी हो रहा है वो यूएस के कहने से ही हो रहा है। दैट मीन्स फर्स्ट और थर्ड नंबर पर यूएस ही है मोटे तौर पे, ठीक है। आगे देखिए, to American leaders Japan had transformed from World War Two enemy to vital ally and Korea went from a peripheral region to a key battleground in Cold War. देखिए कोरिया में कोल्ड वॉर लड़ा गया, ठीक है, जो कोरियन वॉर रहा। उसके अलावा धीरे धीरे जो रोल जापान ने अदा किया है वो कोरिया ने भी किया, ठीक है। नाइनटीन सिक्सटीज के बाद धीरे धीरे कोरिया की इकोनॉमी को भी डेवलप करने का काम किया यूएस ने, और कोरिया भी आज एक इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशन है यूएस की वजह से, ठीक है। और साउथ ईस्ट एशिया में काफी लंबे समय तक, जब तक जब तक चाइना ने अपनी इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट को बहुत ज्यादा जो है वो डोमिनेटिंग नहीं बना दिया ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में, सो ट्वेंटियथ सेंचुरी के अंतिम तीन चार दशकों तक साउथ ईस्ट एशिया में जापान और साउथ कोरिया का बोलबाला रहा टेक्नोलॉजी के, एटलीस्ट टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में तो, ठीक है, उसके बाद चाइना ने ओवरटुक कर लिया है, लेकिन अभी भी गाड़ियां जो हैं वो साउथ ईस्ट एशिया में जापानीज और साउथ कोरियन गाड़ियां ही बिक रही हैं। ठीक है, इसका मतलब ये नहीं है कि जर्मन नहीं या यूरोप, यूरोपियन और यूके, मतलब यूएस की गाड़ियां नहीं बिक रही हैं, लेकिन बड़े तौर पर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब बात करेंगे नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी की, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बार समअप कर देता हूं कि जापान की इकोनॉमी रिकवर क्यों करी, क्योंकि यूएस चाहता था। जापान, जापान की इकोनॉमी रिकवर कैसे करी? यूएस ने जापान की मिलिट्री को खत्म किया, जापान की इंडस्ट्रीज को खत्म किया, जापान के एडमिनिस्ट्रेशन को, जो पुराना सोशल स्ट्रक्चर है, जो पुराना एडमिनिस्ट्रेशन उसको खत्म किया और नया मॉडर्न एडमिनिस्ट्रेशन लेकर आया, अपनी खुद की इंडस्ट्रीज लेकर आया और अपनी खुद की इनफैक्ट आर्मी लेकर आया। और उसके बाद जो है वो जापान में बहुत बड़े लेवल पर यूएस ने इन्वेस्ट किया और जापान की इकोनॉमी बूम पकड़ी, इतनी ज्यादा बूम पकड़ी कि दूसरे नंबर पर आ गई। और फिर अभी रिसेंटली चाइना ने सरपास किया है उसे, लेकिन स्टिल वर्ल्ड में तीसरे नंबर पर है इकोनॉमी किसकी? जापान की। ठीक है, आई होप आपको समझ आया होगा कि जापान की इकोनॉमी क्यों रिकवर की गई है। अब बढ़ते हैं नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी के प्रति, देखते हैं कि क्या है इसमें। ठीक है, नाउ वर्ल्ड वॉर टू में यूएस ने बॉम्ब फोड़ ही डाले, एटॉमिक बॉम्ब्स, किस पर? जापान पर। पूरी दुनिया को पता चल गया कि जो न्यूक्लियर बॉम्ब्स हैं वो बहुत बड़ा खतरा है। और थ्रू आउट कोल्ड वॉर यूएस जो है वो इसी चक्करों में रहा कि कहीं यूएसएसआर न्यूक्लियर जो है वो वॉर शुरू ना कर दे, क्योंकि यूएसएसआर तो केवल यही धमकी देता था कि हम न्यूक्लियर वॉर, वॉर छेड़ देंगे। स्वेज क्राइसिस में भी यूएसएसआर ने धमकी दे दी थी इंग्लैंड और फ्रांस को कि तुम पर हम न्यूक्लियर अटैक कर देंगे। यूएस पर क्यूबन मिसाइल क्राइसिस में क्लियरली जो है वो न्यूक्लियर अटैक करने को तैयार हो गया था। और यूएसएसआर बोल रहा था कि इनफैक्ट यूएसएसआर इस चक्करों में भी रहता था, ये भी धमकी देता रहता था कि जो आपस में डिस्प्यूट वाले देश है ना, इनको हम न्यूक्लियर वेपन दे देंगे और ये आपस में चला देंगे। ठीक है, और मतलब कहने का मतलब यूएसएसआर अपनी बात ऊपर रखने के लिए पूरी दुनिया को तबाह करने के लिए तैयार था। और यूएसए जो है वो इस हद तक नहीं जाना चाहता था। वैसे ये, ये थ्रेट जो है वो यूएसए ने भी यूज किया है कि होने दो पूरी दुनिया तबाह, ठीक है, लेकिन यूएस का इंटरेस्ट ज्यादा था क्योंकि यूएस का स्टेक भी ज्यादा था, उसके पैसे भी ज्यादा लगे हुए थे। तो पूरी दुनिया खत्म हो जाए, जैसे कि मतलब कई बच्चों के ख्याल में आता है कि भारत पर किसी ने अभी तक न्यूक्लियर अटैक क्यों नहीं किया, चाइना ने। अगर पाकिस्तान को भारत से इतनी भड़क है तो चाइना पर न्यूक्लियर, भारत पर न्यूक्लियर अटैक क्यों नहीं कर देता है पाकिस्तान? तो ऐसी बातें जो जब स्टूडेंट बोलता है ना तो वो मतलब इंटरनेशनल रिलेशंस कुछ भी नहीं समझता, राइट। मैंने आपको बोला ना पाकिस्तान बफर है, पाकिस्तान की औकात नहीं है वो किसी पे न्यूक्लियर अटैक कर दे, ठीक है। बहुत बड़ी बड़ी शक्तियां बैठी हैं, भारत बहुत स्ट्रांग शक्ति है पाकिस्तान से, ठीक है। पाकिस्तान कठपुतली है चाइना और यूएस का, भारत लड़ रहा है चाइना यूएस और यूएसएसआर, मतलब यूएसएसआर से लड़ता रहा, यूएस से चाइना से, भारत सबसे लड़ रहा है अपनी पोजीशन को सॉलिडिफाइड रखने के लिए, ठीक है। भारत की देखा देखी जो है वो पाकिस्तान भी लड़ लेता है, राइट। सो भारत पाकिस्तान का क्या माहौल है न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर, ये धीरे धीरे डेवलप करेंगे, लेकिन पहले एनपीटी को समझ लेते हैं क्या है, ठीक है। सो वर्ल्ड वॉर टू के दौरान ये बात क्लियर हो गई कि न्यूक्लियर वेपन बहुत खतरनाक चीज है। सो दैट मींस यूएस को अब जो है वो बड़ा भाई बनना है पूरी दुनिया में, big brother. So that means US को करना क्या है, यूएस को पूरी दुनिया को धमकाना भी है अपने न्यूक्लियर वेपन से, और यूएस को ये कोशिश भी करनी है कि दूसरे दूसरे राष्ट्र ऐसा ना कर सकें, समझ रहे हैं। यूएस और यूएस के अलाइज यूके और फ्रांस, ठीक है, यूएस और यूएस के अलाइज यूके और फ्रांस, ठीक है, यूएस के चलते यानी यूएस की डोमिनेशन में, यूएस की लीड में पूरी दुनिया को अपने न्यूक्लियर वेपन्स दिखाकर डराकर उनसे काम भी निकलवाना चाहते हैं। और दूसरी चीज ये भी चाहते हैं कि वो न्यूक्लियर वेपन ऐसे देश को ना चले जाएं जो जिनको वो धमका रहे हैं। मान लीजिए यूएस जो है वो भारत को अपना न्यूक्लियर वेपन दिखाकर जो है वो डराकर कोई काम कराना चाह रहा है, और भारत ने पोखरण में न्यूक्लियर बॉम्ब जो है वो टेस्ट कर लिया और न्यूक्लियर शक्ति बन बैठा, तो अब वो लेवरेज चली गई ना यूएसए यूएसए के पास, ठीक है। तो यूएसए और जो एलाइज शक्तियां हैं वर्ल्ड वॉर टू के बाद, वो ये नहीं चाहते कि न्यूक्लियर लेवरेज उनके हाथ से निकले, पहली चीज। दूसरी चीज वो ये नहीं चाहती कि न्यूक्लियर लेवरेज दूसरे राष्ट्रों के पास जाए, खास तौर पे कम्युनिस्ट राष्ट्र या कम्युनिस्ट ब्लॉक या थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के पास, क्योंकि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज आपस में डिस्प्यूट है उनका, और ऐसा ना हो कि उनके पास न्यूक्लियर वेपन चल जाए और वो अपने आपस के डिस्प्यूट के चक्कर में न्यूक्लियर वेपन छोड़ दें और न्यूक्लियर हॉलोकॉस्ट फैल जाए, न्यूक्लियर विंटर फैल जाए पूरी दुनिया में। इससे यूएस का धंधा ही चौपट होगा और कुछ नहीं होगा, ठीक है। जिसकी दुश्मनी है आम जनता तो मरेगी, लेकिन धंधा यूएस के कैपिटलिस्ट लोगों का चौपट हो जाएगा या वेस्टर्न कैपिटलिस्ट का। इसलिए जब वेस्टर्न कैपिटलिस्ट है वो ये भी नहीं चाहते कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज आपस में लड़े, न्यूक्लियर वॉर करें। वो ये भी नहीं चाहते कि ज्यादा ज्यादा लोगों के पास न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी पहुंचे, और वो ये भी चाहते हैं कि हम न्यूक्लियर हथियारों के दम पर दादागिरी करते भी रहें। तो वो अपनी सिचुएशन को प्रिजर्व्ड भी रखते हैं, सॉलिडिफाइड भी रखना चाहते हैं, और किसी और को सिचुएशन तक पहुंचने भी नहीं देना चाहते, ताकि कोई और राष्ट्र जो है वो, अब मान लीजिए इसराइल ने न्यूक्लियर वेपन बना दिए तो सारी अरेबियन कंट्रीज चुप हो गई ना, क्योंकि अब इसराइल के पास न्यूक्लियर वेपन है। अब कल को ईरान जो है वो न्यूक्लियर वेपन बना लेता है, या इनफैक्ट बना लिए हैं, डिस्क्लोज नहीं है, तो सारी अन्य अरेबियन कंट्रीज जो सुन्नी कंट्रीज हैं वो शिया कंट्री ईरान पर जो प्रेशर डालती है वो सब चुप हो गई।
नॉर्थ कोरिया ने न्यूक्लियर वेपन बनाया, खुले में जो है वो नॉर्थ कोरिया पूरे पूरे वेस्टर्न कैपिटलिस्ट सिस्टम को चैलेंज करता है कि नहीं, हम अपने देश को कैपिटलिस्ट राष्ट्र बनाएंगे, ठीक है, भूखा मार देंगे अपनी जनता को, लेकिन कैपिटलिस्ट राष्ट्र नहीं बनाएंगे अपने देश को। वो ऐसा कैसे कह पा रहा है कोरिया, नॉर्थ कोरिया अपने न्यूक्लियर वेपन के दम पे? सोवियत यूनियन यूएसए को कैसे आंखें दिखा रहा है? न्यूक्लियर वेपन्स के दम पे, और बड़ी संख्या में न्यूक्लियर वेपन्स है उस दम पे, ठीक है। सो न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल डराने के लिए भी किया गया, धमकाने के लिए भी किया गया, और एक रिन्यूएबल, एक एक मतलब काफी जो है वो काफी हद तक आप कह सकते हैं कि एक सस्टेनेबल एनर्जी सोर्स के तौर पे भी यूज किया जा सकता है, ठीक है। और फ्यूचर जो है वो एनर्जी का न्यूक्लियर ही है। आगे बढ़ते हैं। Now the lessons which the two super powers learned from Cuban missile crisis. Cuban missile crisis मैंने आपको बताया, जिसमें लगभग जो है वो न्यूक्लियर वेपन छोड़ने ही वाला था यूएसएसआर, ठीक है। तो यहां से दोनों सुपर पावर, दोनों सुपर पावर कौन कौन, यूएसए और यूएसएसआर, उसने क्या सीखा? Was a realization of the nature and extent of the dangers which the world might confront in the event of full scale thermonuclear war. खास तौर पे कोल्ड वॉर के दौरान अगर थर्मोन्यूक्लियर वॉर छिड़ जाती, मान लीजिए यूएसए पर यूएसएसआर अटैक कर देता, तो एक ऐसा चेन रिएक्शन शुरू होता, पूरी दुनिया खत्म हो जाती या काफी बड़ा हिस्सा दुनिया का बर्बाद हो जाता, ठीक है। और न्यूक्लियर वेपन का घाटा यह है कि उसकी रेडिएशंस की वजह से कई सालों तक जो है उसका असर बरकरार रहता है, नुकसान वो करता रहता है उसके रेडिएशन की वजह से। So thermonuclear war is not a solution, is not a solution of global dominance. ये बात क्यूबन मिसाइल क्राइसिस से यूएसए और यूएसएसआर को तो आ गई समझ में, ठीक है, लेकिन अन्य ऐसे देश जो कि धीरे धीरे न्यूक्लियर वेपन डेवलप कर चुके हैं, जैसे जैसे कि यूके ने डेवलप करा, फ्रांस ने डेवलप कर लिया, चाइना ने डेवलप कर लिया, उसके बाद इंडिया ने डेवलप कर लिया, पाकिस्तान ने डेवलप कर लिया, और अन्य कुछ और राष्ट्रों ने भी डेवलप कर लिया, इसराइल ने डेवलप कर लिया न्यूक्लियर वेपन्स। तो ये तो थ्रेट कर सकते हैं ना, ठीक है। अब भारत और पाकिस्तान में लड़ाई है, छोड़ दी उन्होंने न्यूक्लियर वेपन, तो पूरी दुनिया पर न्यूक्लियर होलोकॉस्ट का खतरा हो जाएगा ना, ठीक है। सो यहां से जो है वो अब एफर्ट्स लगाने शुरू किए गए, यानी क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के बाद इन ग्लोबल शक्तियों द्वारा और खास तौर पर यूएसए द्वारा एफर्ट लगाने शुरू किए गए कि अपनी अपने हाथ में न्यूक्लियर वेपन रहे, हम तो न्यूक्लियर वेपन के जोर पर दादागिरी करें लेकिन बाकियों को ना करने दें हम, ऐसी कुछ व्यवस्था की जाए। और ऐसी ही व्यवस्था है एनपीटी, या एटलीस्ट भारत जैसे देशों का तो यही कहना है कि एनपीटी एक ऐसी व्यवस्था है जिसके तहत यूएसए और उसकी एलाइज कंट्रीज अन्य सभी राष्ट्रों पर प्रेशर डालती है कि आप न्यूक्लियर वेपन ना बनाएं, हमारे पास न्यूक्लियर वेपन है और हम उस न्यूक्लियर वेपन को दिखाकर आपसे जो मर्जी चाहें वो करवा लें। और भारत जैसे राष्ट्र ने न्यूक्लियर वेपन बनाया है, उसके बाद ही भारत को सीरियसली लेना शुरू किया है इन अन्य राष्ट्रों ने, क्योंकि भारत के पास अब न्यूक्लियर वेपन है। ठीक है। Now, as a part of this realization, an urgent need to curtail the size of thermonuclear stockpile and to move forward towards overall disarmament. ठीक है, क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के बाद क्या कोशिश की गई कि डिसआर्मामेंट किया जाए, जिसके पास है उनके न्यूक्लियर हथियार बंद करवा दिया जाए, न्यूक्लियर प्रोजेक्ट्स को बंद करा दिया जाए जो न्यूक्लियर प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, और जो अभी तक नहीं किया है जिन्होंने, उनके ऊपर ऐसी जो है वो बंदिशें लगा दी जाए ट्रीटी के तहत कि वो आगे भविष्य में न्यूक्लियर शक्ति डेवलप करे ही ना। The NPT, an international treaty designed in 1968, finally 1970 में साइन हुई है या लागू हुई है इस तरह कहा जाए, was a major turning point in this direction. देखिएगा, the nuclear non proliferation treaty, proliferation का मतलब होता है प्रसार, विस्तार, ग्रो करना, ठीक है। सो न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन यानी कि न्यूक्लियर शक्ति प्रसार ना हो उसका, ठीक है। Was an agreement signed in 1968 और 70 में लागू हुआ by several of the major nuclear and non nuclear powers. Major nuclear और नॉन न्यूक्लियर शक्तियों द्वारा साइन किया गया। न्यूक्लियर शक्तियों ने क्या बोला इसमें कि ना ही हम इस शक्ति का जो है ये, खैर मैं सारे ट्रीटी के आगे आपको पॉइंट समझाऊंगा, लेकिन बेसिक ये है कि जो मेजर न्यूक्लियर शक्ति है वो ये चाहती हैं कि हम ही केवल, हमारे पास ही न्यूक्लियर शक्ति रहे, ताकि जो लेवरेज है, जो हम, जो प्रेशर डालने की जो अथॉरिटी है वो हमारे पास ही रहे, कोई भी ऐरा गैरा देश जो है वो उठकर जो है वो लेवरेज ना क्रिएट करना लगे, जैसे कि नॉर्थ कोरिया ने न्यूक्लियर वेपन डेवलप कर लिया और अब वो पूरी दुनिया पर लेवरेज बना सकता है, ठीक है, खासतौर पर यूएस पे उसने लेवरेज बनाई हुई है, right. So that pledge their cooperation in stemming the spread of nuclear technology. Nuclear और नॉन न्यूक्लियर देशों ने इस ट्रीटी पर साइन किए ताकि न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के प्रसार विस्तार पर कंट्रोल लाया जा सके, यानी कंट्रोल रखा जा सके कि कितने देशों को न्यूक्लियर वेपन्स रखने की आज़ादी रहेगी, कितने देशों को न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी डेवलप करने की आज़ादी रहेगी, कितने देश जो है वो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को इंपोर्ट कर सकते हैं, कितने देश न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को एक्सपोर्ट कर सकते हैं जो कि डेवलप कर रहे हैं, कितने देश न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को एज अ फ्यूल की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, खुद डेवलप करके या इंपोर्ट करके या एक्सपोर्ट करके, राइट। सो इन सारे पॉइंट्स को डिफाइन करती है क्या? एनपीटी।
और साइन की गई कब? 1968 में। नाउ बाय 1964, अब देखते हैं वो वहां तक कैसे पहुंचा गया। By 1964 there were 5 nuclear powers. 1964 तक 5 मुख्य न्यूक्लियर पावर कौन-कौन सी? In the world in addition to United States the Soviet Union, सबसे पहले यूनाइटेड स्टेट ने डेवलप किया, उसके बाद डेवलप किया सोवियत यूनियन ने, फिर यूनाइटेड स्टेट के बहुत क्लोज एलाई यूनाइटेड किंगडम ने, all of which obtain nuclear capability during और shortly after Second World War. उसके बाद France exploded its first nuclear bomb in 1960 and the People's Republic of China was not far behind in 1964. ठीक है, तो यूएस, यूएसएसआर, यूके, पांच वही शक्तियां जिन जो कि क्या है, जो कि यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल में है। तो क्या ये कोइंसिडेंटल है कि उन्हीं के पास सबसे पहले न्यूक्लियर शक्ति डेवलप हुई? सवाल बनता है। ठीक है, US, UK, France capitalist bloc और कम्युनिस्ट ब्लॉक में यूएसएसआर और चाइना के पास सबसे पहले डेवलप हुआ न्यूक्लियर वेपन, और उसके बाद बाकी देशों ने डेवलप किए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Now there were many other countries that not yet tested weapons, जैसे कि जापान है। जापान के पास इंडस्ट्रियल टेक्नोलॉजी थी, लेकिन जापान ने वेपन डेवलप नहीं किए। क्यों? क्योंकि जापान जो है वो एसेंशियली यूएस की एक इकोनॉमिक कॉलोनी ही है आज तक। अभी जो है वो पिछले दो, मतलब ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में थोड़ा सा माहौल बदला है, लेकिन ट्वेंटी सेंचुरी में आप मान सकते हैं जापान, साउथ कोरिया ये यूएस की इकोनॉमिक कॉलोनीज ही हैं। ठीक है, जैसे कि, अ, जो लैटिन अमेरिका है वो यूएस की इकोनॉमिक कॉलोनीज हैं वो देश, उनके पास कोई मतलब नहीं बनता न्यूक्लियर वेपन बनाने का। ठीक है, मतलब वो बनाना चाहते हैं लेकिन यूएस ने कंट्रोल करके रखा उन्हें। But which were technologically advanced enough, ऐसे देश जैसे कि जापान, साउथ कोरिया जो कि टेक्नोलॉजिकली एडवांस हो गए, न्यूक्लियर पावर बनाना चाहते तो बना सकते थे, लेकिन उन्होंने बनाया नहीं। क्यों? क्योंकि उनकी कमांड अन्य देशों के हाथों में है, जैसे कि यूएस के हाथ में है जापान की command, right. Should they decide to build them, it was likely that they could do so before long. यानी कि अगर जापान बनाना चाहता तो आसानी से बना सकता था, कोई बड़ी बात नहीं है। जापान के पास बहुत लोग हैं, बहुत इंटेलेक्चुअल लोग हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ये है मैप आपका न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी का। ठीक है, इसमें देखिए यूएसए के लिए पढ़ते हैं पहला point, first tested and then dropped bombs on Hiroshima and Nagasaki in 1945, joined NTP in 1968. USA was the first country in the world who tested a nuclear bomb. पहला ऐसा और एकमात्र ऐसा राष्ट्र है जिसने मिलिट्री अभ्यास में नहीं बट एक्चुअल वॉर में जो है वो न्यूक्लियर वेपन को यूज किया है, और 1968 में एनपीटी उसने ज्वाइन करी। ठीक है, तो यहां पर लेजेंड में देखिए ये जितने भी वाइट यानी जो आत्मा वाले देश आपको नजर आ रहे हैं ना, ये सारे आत्मा वाले देश जो है वो ये क्या है, नॉन न्यूक्लियर वेपन देश है, इनके पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है, ठीक है, लेकिन ये एनपीटी के, ये एनपीटी के मेंबर हैं, लेकिन इनके पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है। जैसे कि यहां पर नॉर्थ अमेरिका में कनाडा है, ठीक है, एनटीपी का मेंबर है लेकिन, लेकिन न्यूक्लियर वेपन नहीं है। मेक्सिको है, ठीक है, मैक्सिको। उसके अलावा यहां पर कैरेबियन जो पूरा का पूरा आप साउथ अमेरिका देखिए, पूरे साउथ अमेरिका, लैटिन अमेरिका के पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है, लेकिन एनटीपी का मेंबर है, ठीक है। सो ऐसे देश जिनके पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है, ठीक है, नो न्यूक्लियर वेपन कंट्रीज, लेकिन वो एनटीपी के मेंबर बन गए, तो एनटीपी की ट्रीटी में ये क्लॉज था कि ऐसे देश जिनके पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है वो आगे भी नहीं बनाएंगे अब। तो that means ये सारी लैटिन अमेरिकन कंट्रीज के पास लेवरेज नहीं है फ्यूचर में कि वो न्यूक्लियर वेपन बनाए और अन्य कैपिटलिस्ट राष्ट्रों पर जो है वो प्रेशर डाले, ठीक है। मतलब at least according to treaty वो नहीं बना सकते, अगर वो ट्रीटी को वॉयलेट करके बना लें तो वो अलग बात है। उसके भी क्लॉज है कि वो ट्रीटी को वॉयलेट नहीं कर सकते, कहीं और से इंपोर्ट नहीं कर सकते, खुद भी डेवलप नहीं कर सकती ये कंट्रीज, कहीं और से इंपोर्ट भी नहीं कर सकती, ठीक है। तो ये जो आत्मा वाले देश हैं, पूरा का पूरा अफ्रीका, ठीक है, पूरा का पूरा लैटिन अमेरिका, दूसरा पूरा का पूरा Africa excluding this country, this country is कौन, कौन सी कंट्री है, साउथ सुडान, ठीक है। साउथ सुडान का देखिए क्या पॉइंट है, यहां पर लेजेंड में देखिए, non signatory state with no nuclear weapon. ये ऐसा देश है जिसके पास न्यूक्लियर वेपन भी नहीं है और उसने एनटीपी साइन भी नहीं किया। तो एग्जाम्पल है आपके पास साउथ सुडान। और अफ्रीका का एकमात्र देश जिसने एनटीपी में साइन नहीं किया तो वो है साउथ सुडान, ठीक है। अच्छा, यूरोप में देखते हैं तो यूरोप में देखिए UK tested its first nuclear weapon in 1952 and signed the treaty in 1968। UK और आपको फ्रांस नजर आ रहा है, दो ऐसे देश हैं जिनके पास न्यूक्लियर वेपन है, ठीक है। देखिए ये जो ब्लू में है ना, लेजेंड में देखिए, nuclear weapon countries states that sign the treaty, ऐसे राष्ट्र जिनके पास न्यूक्लियर वेपन है और उन्होंने ट्रीटी साइन करी है। सो उसमें आ गया आपका यूएसए, न्यूक्लियर वेपन है और ट्रीटी भी साइन करी है। यूके और फ्रांस, ठीक है, देखिए फ्रांस के लिए लिखा है first nuclear weapon explosion was in 1960 and join the treaty in 1992। France ने 1992 में जाकर ज्वाइन किया, 1968 में ज्वाइन नहीं किया। यहां पर भी एक पॉइंट बनता है, ठीक है। सो दैट मींस यूरोप का ऐसा कौन सा देश था, यानी वेस्टर्न यूरोप की पहली कंट्री जो है वो कौन सी थी जो कि न्यूक्लियर शक्ति भी है, वो है यूके, जिसने एनटीपी ज्वाइन करी, ठीक है। फ्रांस ने बाद में ज्वाइन किया 1992 में, ठीक है। उसके अलावा यूएसएसआर, उस समय का USSR, and then now it is Russian Federation. तो रशियन फेडरेशन में देखिए यहां पर लिखा है as the USSR the country first conducted a nuclear test in 1949 और एनटीपी 1968 में ही यूएसएसआर ने एनटीपी ज्वाइन कर ली थी।
चाइना की बात करें, ठीक है, China is a country which has nuclear weapons and also had joined the non what proliferation treaty, ठीक है। चाइना के बारे में देखिए, tested its first nuclear device in 1964, accepted the treaty in 1992। अब चाइना और फ्रांस दो ऐसे देश हैं जिन्होंने एनटीपी को एक्सेप्ट किया है 1992 में जाकर, ठीक है। अच्छा, अब ये लाल देश कौन है? लाल देश ऐसे देश है जिनके पास न्यूक्लियर शक्ति तो है लेकिन एनटीपी के मेंबर नहीं है, ठीक है, जिसका एग्जाम्पल है इंडिया। देखिए भारत की बात करें तो India concluded its first nuclear test in 1974 Pokhran में, declared peaceful in nature 3 weapon test in 1998, ठीक है, और इंडिया ने एनटीपी साइन नहीं करी है अभी तक। दूसरी चीज, Pakistan detonated first nuclear explosion in 1998 as a response to nuclear test made by India. Pakistan ने क्यों किया? क्योंकि इंडिया ने भी किया, ठीक है। और इधर इजराइल, छोटा सा देश दिख रहा है आपको इजराइल, और इजराइल के लिए लिखा है widely believed to possess sophisticated nuclear arsenal though pursues policy of ambiguity over the possession. Arabian country सब मानती है कि इजराइल के पास न्यूक्लियर वेपन है, लेकिन न्यूक्लियर अरे इजराइल ने अभी तक कोई ऑफिशियल घोषणा नहीं करी है कि न्यूक्लियर वेपन उनके पास है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, यहां पर येलो दिख रहा है, 2003 के बाद नॉर्थ कोरिया, ठीक है, विड्रू फ्रॉम द ट्रीटी। ऐसे देश जो ट्रीटी से बाहर निकल गए हैं वो है withdrew itself from the treaty in 2003 and tested first nuclear device in 2006। यानी कि जब साउथ, जब नॉर्थ कोरिया ने एनटीपी ज्वाइन किया था तब वो एक, उसके पास न्यूक्लियर वेपन नहीं था, लेकिन 2003 में उसने एनटीपी को छोड़ा और 2006 में उसने वेपन ग्रेड का न्यूक्लियर डिवाइस क्रिएट कर लिया, ठीक है। तो ये है आपकी न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी का मैप। आई होप आपको समझ आया होगा किस देश के पास क्या सिचुएशन है पूरे वर्ल्ड की, ठीक है। बाकी आप देख रहे हैं साउथ ईस्ट एशिया में किसी के पास नहीं, बाकी ये जो आत्मा वाले देश है ना यहाँ पर, इस इनमें किसी के पास भी न्यूक्लियर वेपन नहीं है, लेकिन सारे क्या है, एनटीपी साइन कर चुके हैं। सबने एक साथ 1968 में नहीं करी थी, धीरे धीरे करके करी। ये अगले मैप में देखिए ना, इस मैप में देखिए किस देश ने कब जो है वो साइन किया। अब ये ब्लू, यहां पर लेजेंड में मैंने रंग नहीं दिखाया लेकिन लिखा हुआ है ब्लू, देखिए। सो यूएस दिख रहा है आपको, कनाडा दिख रहा है आपको, मैक्सिको नजर आ रहा है, और कई सारे देश जो हैं वो लैटिन अमेरिका के, उसके अलावा यूएसएसआर, पूरा का पूरा सोवियत यूनियन के अन्य including Mongolia, Iran, Afghanistan, Iraq, Syria, Jordan, क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू के बाद ये तो मैंडेट्स थे ब्रिटेन के, ठीक है। और लगभग पूरा का पूरा।
आप मान सकते हैं यूरोप एक्सक्लूडिंग फ्रांस और स्पेन, और यहां पर अल्बेनिया, ये सारे राष्ट्र जो हैं वो रेटिफाइड और एक्सीडेड 1968 से 1977 के बीच में इन्होंने क्या कर लिया, एनटीपी को मान लिया। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया भी है देखिए यहाँ पर, Malaya, Singapore, Thailand, Laos, Cambodia, ठीक है, फिलीपींस, न्यूजीलैंड, इन सब ने जो है वो क्या मान ली एनटीपी 1977 में तक। मतलब जो ग्रीन वाला पार्ट है, ग्रीन वाला देखिए कौन कौन से हैं, इजिप्ट है, ईडन है, ठीक है, उसके अलावा स्पेन, टर्की, राइट, ये जो सारे, ये क्या बोलते हैं यहाँ पर कोलंबिया और यहाँ पर इंडोनेशिया, ये सारी कंट्रीज जो है इन्होंने 78 से 87 के बीच में साइन कर लिया, एनटीपी ज्वाइन कर ली। येलो वाली जो कंट्रीज हैं थर्ड डेकेड रेटिफाइड 1998 तक इन्होंने रेटिफाई किया, देखिए ब्राजील, अर्जेंटीना, ठीक है, उसके अलावा साउथ अफ्रीका हो गया, चाइना हो गया, फ्रांस है, ठीक है, इन्होंने 1998 तक। और अन, और लास्ट में आते हैं red, Israel, India, India, Israel, Pakistan और साउथ सूडान, ये ऐसे देश हैं जिन्होंने एनटीपी अभी तक साइन नहीं करी है। और नॉर्थ कोरिया एक ऐसा देश है जिसने एनटीपी से रिजाइन कर दिया है, मतलब बाहर निकल गया 2003 में एनटीपी छोड़ दी और 2006 में खुद जो है वो एक न्यूक्लियर शक्ति के रूप में डेवलप हो गया। तो आई होप ये मैप भी आपको क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं। नाउ बैकग्राउंड ऑफ एनटीपी। अब देखते हैं एनटीपी क्या है, किन देशों ने करी, वो हमने समझ लिया, लेकिन अब देखते हैं कि एनटीपी क्यों बनी, राइट। सॉरी, मैं एनटीपी बहुत समय से एनटीपी बोलता जा रहा हूं, मुझे एक्सक्यूज कीजिएगा, एनपीटी है ना, मैं एनटीपी कई बार बोल दिया मैंने, so pardon me for that. NPT. Now background of NPT देखते हैं क्या है। पहला पॉइंट देखिएगा, the spread of nuclear weapons technology meant several things for international law makers. Nuclear weapon technology देशों के पास फैल जाना, यूएन की जो इंटरनेशनल, यूएन की, यूएन की जो बॉडीज हैं जो इंटरनेशनल लॉज बनाती हैं, ठीक है, उनके लिए न्यूक्लियर वेपन टेक्नोलॉजी एक सरदर्द है। क्यों? क्योंकि जितने ज्यादा देशों के पास न्यूक्लियर वेपन टेक्नोलॉजी होगी, वनरेबिलिटी बढ़ जाएगी, क्योंकि सभी देश जो हैं वो मेच्योरिटी से न्यूक्लियर वेपन, ऐसा जरूरी नहीं है कि सभी देश मेच्योरिटी से न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल करें। ऐसा भी तो हो सकता है कि कोई राष्ट्र जो है वो अपनी खुंदस निकालने के लिए अपने पड़ोसी दुश्मन राष्ट्र पर अटैक कर दे न्यूक्लियर वेपन, और फिर से वो चेन रिएक्शन शुरू हो जाए और न्यूक्लियर होलोकॉस्ट पूरी दुनिया पर, न्यूक्लियर विंटर खत्म सब कुछ, ठीक है। इसलिए यूएन जो है वो बहुत स्ट्रिक्ट कानून बनाना चाहता था इसके प्रति, न्यूक्लियर वेपन टेक्नोलॉजी के प्रति। आइए देखते हैं समस्याएं क्या क्या हैं।
While only countries that were capable of nuclear strike were the United States, its close ally Britain and Soviet Union, the doctrine of deterrence could be reasonably maintained. देखिए डॉक्ट्रिन ऑफ डेटरेंस क्या है? डॉक्ट्रिन ऑफ डेटरेंस का मतलब है न्यूक्लियर शक्ति दिखाकर दूसरे देशों को डराना और उनसे अपने कार्य निकलवा लेना। तो यूएसएसआर थ्रू आउट कोल्ड वॉर तो यही करता रहा ना, न्यूक्लियर वेपन से डराता रहा। वर्ल्ड वॉर टू में जापान से सरेंडर करवाया गया है, न्यूक्लियर वेपन से डराना नहीं, इनफैक्ट न्यूक्लियर वेपन फोड़ देकर, फोड़ दिए जापान, जापान पर यूएसए ने, ठीक है। सो न्यूक्लियर वेपन फोड़ने की शक्ति किसके पास थी? यूके के पास, यूएस के पास थी शुरू में, ठीक है। और फिर उसके बाद जो है वो डेवलप हुई यूएसएसआर और यूके के पास। फिर फ्रांस और चाइना ने भी जो है वो न्यूक्लियर वेपन को डिप्लॉय करने की टेक्नोलॉजी डेवलप करी। लेकिन उससे पहले जो है वो यूएस, यूएन ने जो है वो क्या बना दी? एनपीटी। ये टेक्नोलॉजी ज्यादा लोगों के हाथों में पहुंचे उससे पहले जो है वो ये ट्रीटी कर ली गई, ठीक है ना। क्यों, क्यों कर ली गई ट्रीटी? देखिए इंडिया इसीलिए विरोध करता है एनपीटी का क्योंकि इंडिया यही पॉइंट उठाता है कि ये जो एनपीटी है ना, ये कैपिटलिस्ट राष्ट्रों द्वारा बनाई गई है ताकि वो अन्य राष्ट्रों पर दबाव डाल सके, ऐसे राष्ट्र जिनके पास, क्योंकि एनपीटी में क्लॉज है कि जिन राष्ट्रों के पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है वो ना ही न्यूक्लियर वेपन डेवलप करेंगे ना ही न्यूक्लियर वेपन इंपोर्ट कर सकते हैं। और अगर इस दुनिया में जिसके पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है तो वो ग्लोबल सुपर पावर नहीं बन सकता। सो इसीलिए, और जो वेस्टर्न शक्तियां हैं या जो कैपिटलिस्ट और कम्युनिस्ट ब्लॉक था उस समय का, वो नहीं चाहता था कि इनके अलावा कोई तीसरा जो है वो ग्लोबल शक्ति उठ आकर खड़ी हो जाए या अन्य छोटी-छोटी शक्तियां जो है वो आकर खड़ी हो जाए, जैसे कि नॉर्थ कोरिया थ्रेट करता रहता है अब सबको, ऐसे अन्य देश ना बन जाए जो कि ग्लोबल डोमिनेशन, किसी एक जो है वो शक्ति के ग्लोबल डोमिनेशन की तरफ बढ़ने के प्रोसेस को हैम्पर करे। इसीलिए अ, क्या बोलते हैं, एनपीटी बनाई गई, और यही भारत का विरोध है, ठीक है। यानी कि ग्लोबल डोमिनेशन का खेल है सारा। देखिए वायलेंस एक बहुत जो है वो सच्चाई है जीवन की, वायलेंस की, वायलेंस के दम पर ही करा गया है सारा काम, ठीक है। वायलेंस एक्चुअल शक्ति जो है वो वायलेंस है। जो क्राइम, जो वायलेंस एक लोकल क्रिमिनल करता है उसको तो कानूनों से दबा दिया गया है, लेकिन जो सरकारें वायलेंस कर रही हैं, कानून बनाने वाली अथॉरिटी जो वायलेंस कर रही है, उनके ऊपर चेक किसका है? यही तो सवाल था ना, भारत, भारतीय सरकार का यही सवाल है कि आप वायलेंस को रोक रहे हैं वायलेंस से ही, ताकि आप वायलेंस करते रह सकें, समझ रहे हैं, ठीक है। So this is the doctrine of deterrence.
Now, because both sides of Cold War had vast stocks of weapons and the capability of striking back after being attacked, any strike would likely have led to mutually assured destruction, and thus there remained a strong incentive for any power to avoid starting a nuclear war. देखिए, सिंपल सी बात है, यूएस और यूएसएसआर के पास 1970s तक बहुत सारे वेपन्स डेवलप हो गए। In fact not just US, USR, USSR but all the five global super powers उस समय की, ठीक है, जिसमें से टॉप पे यूएस और यूएसएसआर है, यूके, फ्रांस और चाइना इंक्लूडिंग दोज। और सबके पास ऐसे वेपन्स हैं और ऐसी स्ट्रेटेजिक प्लेसमेंट्स में, क्योंकि आइलैंड्स क्यों यूके और यूएसएसआर ने छोड़े नहीं है अभी तक, वहां पर उन्होंने न्यूक्लियर वेपन्स रखे हुए हैं कि अगर मान लीजिए ब्रिटेन पर अटैक होता है और पूरे ब्रिटेन को ध्वस्त कर दिया, तो ब्रिटेन के पास ऐसे छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं जहां से वो चला सकता है न्यूक्लियर वेपन्स को। सो दैट मीन्स उनके पास रिटेलिएट करने की क्षमता है सभी के पास, यानी कि आप अचानक से आप चाइना पर अटैक करके चाइना की जो है वो चाइना को पूरी तरह कमजोर नहीं कर सकते। चाइना के पास रिटेलिएट करने की शक्ति है, और जब तक ये थ्रेट बना रहेगा ग्लोबल न्यूक्लियर हॉलोकॉस्ट का, तब तक जो है वो तरक्की पर नहीं बढ़ सकता कोई भी ब्लॉक, चाहे वो कैपिटलिस्ट ब्लॉक हो चाहे वो कम्युनिस्ट ब्लॉक हो, ठीक है। इसीलिए उनके बीच में एक सहमति बनी कि एनपीटी कर लेते हैं ताकि हमारे पास न्यूक्लियर वेपन बने रहें, हम एक दूसरे को धमकाते रहें, अन्य देश कोई ना आ जाए, ठीक है। मान लीजिए कल को, मान लीजिए इजिप्ट को, इजिप्ट को जो है वो यूएसए धमका रहा था कि न्यूक्लियर वेपन फोड़ दूंगा तुम पे, साइड हो जाओ, ठीक है। या मान लीजिए इजराइल, इजराइल के पास तब तक न्यूक्लियर वेपन नहीं था, मान लीजिए इजिप्ट के पास होता तो इजिप्ट जो है वो बहुत आसानी से इजराइल को धमकाकर यहूदियों को वहां से भगा देता। सो जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में डिस्प्यूट का जो पीरियड रहा है ना सिक्सटीज, सेवेंटीज, एटीज में, अगर इन कंट्रीज के हाथ में न्यूक्लियर वेपन पड़ जाता तो ये तो एक दूसरे का नाश कर देते। पाकिस्तान ने क्यों डेवलप किया? क्योंकि भारत ने किया, पाकिस्तान के लिए जरूरी हो गया था, ठीक है। क्योंकि अगर पा-, पाकिस्तान के पास नहीं होता, भारत के पास होता, तो भारत जो है वो स्ट्रांग आर्म करता पाकिस्तान को, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए। Now however, if more nations, particularly developing nations that lay on the periphery of the balance of power between the two Cold War superpowers, achieve nuclear capability, this balance risk being disrupted and system of deterrence would be threatened. देखिए, जो वियतनाम है उस पे क्यों यूएसएसआर और यूएसए जो है वो अपनी अथॉरिटी झलका रहा था, क्योंकि इनके पास न्यूक्लियर शक्तियां थी। अगर वियतनाम के पास भी न्यूक्लियर वेपन होता तो मजाल है यूएसए और यूएसएसआर कुछ कर, कुछ बिगाड़ पाता वियतनाम का, ठीक है। दैट मींस जो डेटरेंस यानी डराने धमकाने की जो लेवरेज है, जो क्षमता है यूएसएसआर और यूएसए की, वो एनटीपी के जरिए यूएसएस एनपीटी के जरिए यूएसएसआर और यूएसए की तो बनी रहे, लेकिन बाकी देशों की ना बने।
ठीक है, यही चाहते हैं वो। सो जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं जो कि कोल्ड वॉर के दौरान पेरीफेरी में रहती है, यानी वियतनाम का इस्तेमाल किया गया ना कोल्ड वॉर में यूएसए और यूएसएसआर द्वारा, कोरिया का इस्तेमाल किया गया, चाइना का इस्तेमाल किया गया, वो तो चाइना ने डेवलप कर लिया न्यूक्लियर वेपन। ठीक है, भारत का भी इस्तेमाल करने की कोशिश की गई, भारत ने डेवलप कर लिया न्यूक्लियर वेपन। ठीक है, और अफ्रीका के तो अनगिनत राष्ट्रों का एग्जाम्पल दिया जा सकता है जहां पर यूएसए और यूएसएसआर में खींचतान चली, लेकिन वो कभी भी न्यूक्लियर वेपन डेवलप ना कर सके। अगर वो कर लेते तो डरा धमका नहीं पाते कौन, यूएसए और यूएसएसआर उन्हें। ठीक है, moreover it if countries with volatile border disputes, next चीज, एक तो यूएसए और यूएसएसआर के खिलाफ उनके पास शक्ति हो जाती, दूसरा आपस में जो उनके मतभेद है वो न्यूक्लियर वेपन से सॉल्व कर लेते। ठीक है, became capable of attacking with nuclear weapons, then the odds of nuclear war with truly global repercussions increased. अगर ऐसी थर्ड वर्ल्ड या डेवलपिंग कंट्रीज जिनके अपने जो है वो बहुत ज्यादा डोमेस्टिक डिस्प्यूट्स और एज वेल एज अपने मतलब पड़ोसियों के साथ डिस्प्यूट है, जैसे कई अफ्रीकन कंट्रीज में भारत पाकिस्तान का, ठीक है, चाइना ताइवान का, नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया का, अफगानिस्तान ईरान का, ईरान टर्की का, ईरान और फलस्तीन का, ठीक है, फलस्तीन और अन्य अरेबियन कंट्रीज के, ये जो डिस्प्यूट्स हैं, अगर ये डिस्प्यूट इन राष्ट्रों के पास न्यूक्लियर वेपन आ जाते तो हो सकता है एक आधा इनमें से कोई चला जाता और उसके रिपरकशंस पूरी दुनिया को भोगने पड़ते फिर। This also cause the nuclear states to hesitate in sharing nuclear technology. अब ऐसे में न्यूक्लियर स्टेट्स इतनी महंगी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को किसी और को बेचकर अपनी इकॉनमी को दुरुस्त भी नहीं कर सकते थे। क्यों? क्योंकि मान लीजिए न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को ईरान को बेच दिया जाता तो ईरान जो है वो अन्य सभी सुन्नी राष्ट्र पर प्रेशर डालता। मान लीजिए न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी इजिप्ट के पास आ जाती तो इजिप्ट जो है वो इसराइल को डरा धमका के अपने कंट्रोल में ले लेता। तो शेयर भी नहीं की जा सकती ऐसी technology. With developing nations even technology that could be use for peaceful application, कि उससे एनर्जी बनाने के लिए भी नहीं दे सकते क्योंकि वेपनाइज किया जा सकता है, बहुत आसानी से वेपनाइज किया जा सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Now all of these concerns led to international interest in a nuclear non-proliferation treaty. समझ आया इन सारे कारणों से? क्या क्या कारण? कि कोई हथियार ना बना ले, ठीक है, डेवलपिंग कंट्रीज आपस में ना लड़ लें, डेटरेंस जो बनी हुई है यूएसए और यूएसएसआर की वो उनके हाथ से डराने धमकाने की जो लेवरेज है वो ना छूट जाए। इसी चीज का तो विरोध कर रहा है भारत, इसीलिए एनटीपी पे साइन, एनपीटी पे साइन नहीं करता आज तक, क्योंकि जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं वो लेवरेज की तरह इस्तेमाल करेंगे फिर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नाउ इश्यूज ऑफ कंटेंशन, यानी मतभेद के कारण क्या है।
ठीक है, एनपीटी में, एनपीटी में मतभेद है ना, कई साइन नहीं करते हैं, ठीक है, कोरिया ने रिजाइन कर दिया, ठीक है, तो मतभेद के कारण क्या है? Although the benefits to be derived from such a treaty were clear, its development was not without controversy. ठीक है, इस ट्रीटी के फायदे तो बहुत हैं कि ग्लोबल न्यूक्लियर हॉलोकॉस्ट नहीं होगा अगर सभी, सभी कंट्रीज इस ट्रीटी के अंदर आ जाएं, या एटलीस्ट ट्रीटी के तहत जो, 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 जो कंट्रीज ट्रीटी को वायलेट नहीं करेंगी ग्लोबल न्यूक्लियर हॉलोकॉस्ट नहीं आ सकता। ठीक है, ये तो कारण हमें दिखता है कि जो ग्लोबल पीस है उसको मेंटेन करने के लिए ट्रीटी काम करती है, लेकिन इसके साथ एक कंट्रोवर्सी भी छुपी है। आइए देखते हैं क्या है। Initially by 1965 the US negotiators worked to strike a delicate balance between the interest in preventing further transfer of technology that it shared with the Soviet Union and the desire to strengthen its NATO allies by giving several Western European nations some measures to control over nuclear weapon. ठीक है, देखिए यूएस के पास न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी थी तो यू और यूके और फ्रांस ने जो है वो धीरे-धीरे डेवलप करी। तो यूएस क्या चाहता है कि इसके अन्य जो एलाइज हैं जैसे कि कनाडा है और अन्य जितने भी नेटो के वाले जो एलाइज हैं, इन सबको न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी या उसका ज्ञान जो है वो बांट दिया जाए ताकि जो कम्युनिस्ट ब्लॉक है उस पर प्रेशर बन सके। ठीक है, this strategy of US alarm the other members and threats to abandon the negotiations started pouring in and finally the US abandoned the plan in favoring of reaching a workable treaty. ठीक है, तो ऐसे में नेटो सबसे स्ट्रांग हो जाएगा। अगर मान लीजिए सभी नेटो राष्ट्रों के पास न्यूक्लियर वेपन्स आ जाएं तो नेटो राष्ट्र जो है वो कम्युनिस्ट राष्ट्रों पर प्रेशर डालेंगे क्लियरली। ठीक है, अगर नेटो राष्ट्र के पास सबके पास वेपन्स आ गए तो वो ऑब्वियसली कम्युनिस्ट राष्ट्र यानी कि जो वॉर्सा पैक्ट में जुड़े राष्ट्र हैं वो भी, और जो नॉन अलाइंड मूवमेंट के साथ जुड़े राष्ट्र हैं उन पर भी प्रेशर डालेगा नेटो। तो यहां पर जो है वो इसके खिलाफ यानी कि यूएस की जो स्ट्रेटजी है इसके खिलाफ जो है वो डिस्प्यूट उठा और यूएस ने फिर डिसाइड किया कि नहीं नहीं कोई वर्केबल ट्रीटी बनाते हैं जिसके तहत जो है वो एनपीटी डेवलप हुई है। आगे बढ़ते हैं। Now, a more difficult problem involved the question of bringing non-nuclear nations into the planned treaty. अब नेक्स्ट चीज देखिए, नई ट्रीटी लाई जाए, जो न्यूक्लियर वेपन जो डेवलप कर चुके हैं वो नेशंस तो जुड़ जाएंगे, लेकिन नॉन न्यूक्लियर नेशन, नेशंस, ठीक है, ऐसे नेशंस जिनके पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है, उनको आप क्या कह के ट्रीटी में जोड़ोगे? क्योंकि ट्रीटी में ऐसे क्लॉज होने वाले हैं कि जिन राष्ट्रों के पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है वो फ्यूचर में बना भी नहीं सकेंगे न्यूक्लियर वेपन।
तो अगर न्यूक्लियर वेपन ही ग्लोबल डोमिनेंस की की है तो कोई राष्ट्र ये जानते हुए भी क्यों अपनी ग्लोबल डोमिनेंस की की जो है वो मतलब त्याग देगा? दैट मीन्स अगर किसी राष्ट्र को पता है कि वो ग्लोबली डोमिनेट कर सकता है या एक स्ट्रांग राष्ट्र बन सकता है इंटरनेशनल सिनेरियो में, तो वो क्यों अपनी इस अथॉरिटी को छोड़ेगा? ठीक है, सो यहां पर जो है वो नॉन न्यूक्लियर नेशंस को मनाना, इसके लिए जो है वो कई कंसेशंस देने पड़े। नॉन न्यूक्लियर नेशंस की इकोनॉमी को रिकवर करने के वायदे करने पड़े, उनको जो है वो ज्यादा से ज्यादा कैपिटलिस्ट इकोनॉमी के साथ जोड़ने के वायदे किए गए, उनमें उनके देशों में जो है वो पीस लाना, एजुकेशन को दुरुस्त करना, एडमिनिस्ट्रेशन को दुरुस्त करना, मिलिट्री सपोर्ट देना, यानी जिस देश को जो वायदा किया जा सकता था वो किया गया, ताकि वो, और जिस देश को जितना डराया धमकाया जा सकता था उसको उतना डरा धमका कर भी एनपीटी साइन कराई गई है। ऐसा नहीं है कि सभी देश के आगे हाथ जोड़े यूएसए और यूएसएसआर ने, नहीं, डरा अफ्रीकन कंट्रीज को तो डरा धमका के साइन किए हैं कि तुमको जीना नहीं जीना, भूखा मार देंगे तुम्हें हम, सारा इकोनॉमिक ऑर्डर हमारे पास है। अगर तुम्हें उनके शासकों को बोला, उनके लीडर्स को बोला कि अगर तुम्हें जो है वो लीड करना है, शासन करना है, तो एनपीटी साइन कर दो चुपचाप, जिसमें से साउथ सूडान ने आज तक नहीं करी है। ठीक है, now nations that had not yet developed nuclear weapons technology were essentially being asked to give up all intentions to ever develop the nation, ever, ever develop the weapon. जो नॉन न्यूक्लियर नेशंस है उनको कहा गया कि आगे डेवलप भी नहीं कर सकते। अब कुछ राष्ट्रों ने मना कर दिया कि नहीं करते हैं, उनको धीरे धीरे लपेटे में लिया, तभी हमें देखने को मिलता है कि 1968 में सभी राष्ट्रों ने नहीं किया है। ठीक है, हमें ओवर द पीरियड धीरे धीरे जो है वो राष्ट्र जुड़ते हुए नजर आए। लेकिन देखिए वर्ल्ड वॉर टू के बाद काफी अफ्रीका के लगभग सभी राष्ट्र जो है वो यूरोपियन कंट्रीज की क्या थे, कॉलोनीज ही थे। तो जब वो डीकोलोनाइज हुए हैं उसके बाद भी उन पर इन्फ्लुएंस तो यूरोपियन या एलाइज शक्तियों का था ही या कम्युनिस्ट शक्ति का था ही। ठीक है, तो उनसे एनपीटी साइन करवा ही ली गई है। साउथ सूडान ने नहीं करी है क्योंकि तेल है उसके पास। ठीक है, now without this agreement on the part of non-nuclear powers, any real limitation on number of worldwide nuclear powers was not possible. ठीक है, कहने का मतलब ये कि अगर नॉन न्यूक्लियर नेशंस को नहीं जोड़ा गया, नॉन न्यूक्लियर नेशंस को अगर नहीं जोड़ा गया एनपीटी के साथ, तो कोई भरोसा नहीं है आगे वो डेवलप कर सके ना कर सके, क्योंकि टेक्नोलॉजी है तो टेक्नोलॉजी तो डेवलप की जा सकती है ना, कोई भी देश कर सकता है। ठीक है, after two years of negotiations the nuclear powers managed to make enough concessions to include many non nuclear powers.
ठीक है, कंसेशन दिए गए, ठीक है, टेक्नोलॉजिकल कंसेशन दिए गए, ट्रेड में जोड़ा गया, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन को दुरुस्त किया गया, पैसे दिए गए, हथियार दिए गए, ठीक है, कई कंसेशन दिए गए, उनको रिलेटिव कई आज़ादी दी गई, उनको इंडस्ट्री सेटअप करने का मौका दिया गया, नेशनलाइज की गई कई इंडस्ट्रीज। तो जो पॉसिबल कंसेशन हो सका वो दिया गया, जितना धमकाया जा सका उतना धमकाया गया, ज्यादा से ज्यादा नॉन न्यूक्लियर नेशंस को जोड़ लिया गया, जिसमें लैटिन अमेरिका पूरा एग्जाम्पल है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में, अफ्रीका पूरा एग्जाम्पल है साउथ सुडान को छोड़कर, साउथ ईस्ट एशिया की सभी कंट्रीज, सभी कंट्री साउथ ईस्ट एशिया की एक्सक्लूडिंग इंडिया, ठीक है, सारी जो है वो एनपीटी के मेंबर हैं आज की डेट में। मैंने आपको मैप दिखाया, नहीं तो ये देख लीजिए मैप, देखिए इस मैप में आपको नजर आ रहा है जो व्हाइट है ये पूरा का पूरा लैटिन अमेरिका, ठीक है, यूरोप पूरा का पूरा, मतलब किस किस को छोड़कर, यूके और फ्रांस को छोड़कर, बाकी किसी के पास वेपन नहीं है, अपना वेपन नहीं है। नेटो उनको वेपन प्रोवाइड कर सकता है जर्मनी और इटली को, ठीक है, अगर उन्हें जरूरत पड़ी। अफ्रीका में देखिए, अरेबियन किसी भी सेंट्रल अमेरिका, क्या बोलते हैं इसको, जो ये मिडल ईस्ट है, किसी के पास वेपन नहीं है ईरान को छोड़कर, सॉरी नॉट ईरान, इसराइल को छोड़कर। ईरान पर अब शक हो रहा है कि उसने डेवलप कर लिया है कि नहीं। साउथ सुडान ने मना किया, नहीं ज्वाइन करेगा। साउथ ईस्ट एशिया में देखिए सबने साइन किया है। जापान, इनफैक्ट जापान तक ने डेवलप नहीं किया न्यूक्लियर वेपन, क्यों करेगा? जापान जो है वो एसेंशियली इकोनॉमिक कॉलोनी है किसकी, यूएस की। तो आई होप आप समझते होंगे इस पूरे फंडे को। आगे देखिए, ठीक है, सो अब बढ़ते हैं फाइनल, हमारी फाइनल ट्रीटी की तरफ की ट्रीटी जो है वो फाइनलाइज क्या हुई और अब क्या माहौल है, right. The final treaty involved a number of provisions all aimed at limiting the spread of nuclear weapon technology. Final treaty है 1968 की ही है, ठीक है, 1965 से 1968 तक कंसेशंस का माहौल चला, 1965 में साइन हुआ और 1970 में जाके ये ट्रीटी जो है वो लागू हुई है। और इन दो सालों में भी नाइनटीन, सॉरी, 1968 और 1970 के बीच भी कोशिश यही की गई कि ज़्यादा से ज़्यादा जो नॉन न्यूक्लियर वेपन देश हैं वो ट्रीटी के साथ जुड़ जाएं, और फिर over the period decade by decade maximum देश जुड़ गए हैं। प्रेजेंट डे में केवल 4 ऐसे देश हैं जिन्होंने एनपीटी साइन नहीं करी है और नॉर्थ कोरिया ने एनपीटी साइन करी थी और वो उससे बाहर निकल गया, ठीक है ना। देखिए, the final treaty involve a number of provision, बहुत सारे कुछ प्रोविजंस हैं, उनको अब हम ऑफिशियली भी मतलब स्टेटमेंट्स के माध्यम से भी मैं आपको समझा देता हूं, ठीक है। Aimed at limiting the spread of nuclear weapon technology, इस पर एम है कि न्यूक्लियर वेपन टेक्नोलॉजी स्प्रेड ना हो, hence the name non क्या है? एनपीटी, ठीक है, proliferation treaty. The nuclear signatories agreed not to transfer either nuclear weapons और nuclear weapon technology to any other state. देखिए पहला प्रोविजन है कि जो ऐसी कंट्रीज जिनके पास न्यूक्लियर वेपन टेक्नोलॉजी है उन्होंने क्या प्रॉमिस किया या ट्रीटी के अकॉर्डिंग उन्होंने क्या साइन किया कि वो किसी को टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं करेंगे, किसी को वेपन भी ट्रांसफर नहीं करेंगे, ना ही टेक्नोलॉजी ना ही वेपन। दूसरी साइड नॉन न्यूक्लियर स्टेट्स ने, नॉन न्यूक्लियर स्टेट के लिए क्या क्लॉज थे ट्रीटी में? Agreed that they would not receive, develop और अदरवाइज एक्वायर न्यूक्लियर वेपन। ना ही वो किसी से लेंगे, ना ही वो डेवलप करेंगे और ना ही ब्लैक मार्केट में खरीदेंगे, क्योंकि मैंने बोला ना न्यूक्लियर वेपन जो है वो गुम हुए हैं कई कोल्ड वॉर के दौरान, कई न्यूक्लियर वेपन गुम हुए हैं। और फिर सीक्रेट एजेंसीज ने, जो मिशन इम्पॉसिबल टाइप के जो एजेंसीज हैं वो काम करती हैं और उन्होंने एक एक करके जो है वो उन्हें कॉन्फिस्केट किया है, ठीक है, इसीलिए आज तक कोई फटा नहीं। All of the signatories agreed to submit to a safeguard proliferation established by International Atomic Energy Agency. बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्लॉज ये है कि सारी साइनेटरीज, दोनों न्यूक्लियर वेपन वाली भी और नॉन न्यूक्लियर वेपन वाली भी, सभी कंट्रीज ने जो है वो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की जो सेफ गार्ड प्रोलिफरेशन है उस पर भी साइन किया, ठीक है। क्यों किया? ये करता क्या है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी? ये एटॉमिक एनर्जी को एक सस्टेनेबल एनर्जी फॉर्म के रूप में पूरी दुनिया के लिए अवेलेबल कराने के प्रति काम कर रहा है। और भविष्य में इनका मिशन ये है कि पूरी दुनिया में ऐसा माहौल क्रिएट हो कि एटॉमिक एनर्जी पूरी दुनिया को जाए, ठीक है। तो एटॉमिक एनर्जी अगर पूरी दुनिया को जा रही है, दैट मींस राष्ट्रों को जो है वो न्यूक्लियर न्यूक्लियर एनर्जी प्रोड्यूस करने की टेक्नोलॉजी दी जाएगी और उसी टेक्नोलॉजी से तो वेपन बन जाता है। सो आई ए ई ए यही ध्यान रखता है कि न्यूक्लियर, न्यूक्लियर एनर्जी से, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी से एनर्जी बनाने के प्रोसेस को वेपनाइज ना किया जाए, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, Now parties to the treaty also agreed to cooperate in development of peaceful nuclear technology and to continue negotiations to help end the nuclear arms race and limit spread of technology. अगला क्लॉज क्या है कि जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी बन गई है उसको केवल पीसफुल पर्पसेस के लिए यूज किया जाए, ठीक है। पीसफुल पर्पसेस यानी कि क्लीन एनर्जी बनाने के लिए, और कोशिश की जाए कि आगे टेक्नोलॉजी डेवलप ना हो और हथियार ना बनाए जाएं, ठीक है। एनर्जी के लिए यूज कर लो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का, लेकिन हथियार ना बनाए जाएं उससे। The treaty was given a 25 year limit time, ठीक है, यानी 25 साल के भीतर भीतर सभी राष्ट्रों, जिन जिन भी राष्ट्रों के पास न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है उसको पीसफुल पर्पसेस के लिए यूज किया जाएगा केवल, और आर्म्स रेस जो है वो खत्म हो जाएगी।
ठीक है। Now with the agreement that it would reviewed every 5 years, हर 5 साल बाद जो है वो रिव्यू होता है एनपीटी का। The nuclear non proliferation treaty was and continues to be heralded as an important step in the ongoing efforts to reduce or prevent spread of nuclear weapons. ठीक है, आज भी यानी आप कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं एनपीटी एक बहुत बड़ा कारण है कि न्यूक्लियर वेपन अभी तक नहीं फटा तीसरा। ठीक है, बाकी स्पाइज नेटवर्क भी एक बहुत बड़ा कारण है जो कि बताया नहीं जाता है हमें, अगर बता दिया जाए तो वो काहे के स्पाइज, ठीक है, इंटेलिजेंस यानी कि, ठीक है, के सी आई ए होगी आपकी, के जी बी है, मोसाद है, ठीक है, रॉ वगैरह है, ये इनके एजेंट्स काम करते रहे हैं थ्रू आउट कोल्ड वॉर, इसी डायरेक्शन में कि न्यूक्लियर वॉर न छिड़ जाए, क्योंकि कई न्यूक्लियर वेपन्स गुम हुए हैं, कई न्यूक्लियर टेक्नोलॉजीज गुम हुई, गुम हुई हैं, कई साइंटिस्ट जो है वो किडनैप हुए हैं, मरे हैं, ठीक है, जो, अ, मतलब न्यूक्लियर फिजिसिस्ट वगैरह जो होते हैं, ठीक है, तो ये एजेंसीज काम करती हैं इसी डायरेक्शन में। लेकिन एनपीटी मेड श्योर कि जो ऐसी कंट्रीज हैं जिन्होंने न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी डेवलप ना कर, नहीं करी, वो आगे भी ना करें, ठीक है। और भारत क्यों नहीं, भारत का क्या स्टांस है मैंने आपको बताया, क्योंकि भारत ये कहता है कि ये वेस्टर्न कंट्रीज का तरीका है क्या करने का, गुंडागर्दी करने का, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, still it had one major drawback. अब एनपीटी का ड्रॉबैक देखते हैं क्या है। In that the two nuclear powers France and People Republic of China did not sign the agreement, nor did a number of non nuclear state. 1968 में साइन नहीं किया इन्होंने, 1990s में जाकर साइन किया। क्यों नहीं साइन किया? Of the non nuclear state refusing to adhere and thereby limit their own future nuclear programs. ठीक है, नॉन न्यूक्लियर स्टेट्स ने तो इसीलिए नहीं किया क्योंकि वो फ्यूचर में अगर न्यूक्लियर वेपन बनाना चाहें तो नहीं बना सकेंगे और उनके हाथ से वो लेवरेज चली जाएगी ग्लोबल सुपर पावर बनने की। ठीक है, ऑफ पर्टिकुलरली इंपॉर्टेंट कौन कौन से थे उस समय 1968 में? Argentina, Brazil, India, Israel, Pakistan, Saudi Arabia, South Africa. अब इनकी इंपॉर्टेंस देखिए, अर्जेंटीना और ब्राजील लैटिन अमेरिका की दो बड़ी शक्तियां, इंडिया साउथ ईस्ट एशिया की बड़ी शक्ति, इजराइल अरब में डिस्प्यूट, पाकिस्तान भारत का छोटा भाई, ठीक है, सऊदी अरेबिया अरब में तेल एक्सपोर्ट करने वाली सबसे बड़ी शक्ति, साउथ अफ्रीका अफ्रीका का सदर्न मोस्ट टिप और सबसे ज्यादा डेवलप्ड नेशन आप कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि अंग्रेजों की कॉलोनी रही। तो ये कंट्रीज जो है वो इन्होंने 1968 में एनटीपी पे साइन, एनपीटी पे साइन नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि इन्हें ऐसा लगा कि भविष्य में ये न्यूक्लियर वेपन डेवलप कर लेंगे। इनमें से किस किस ने कर लिया? पाकिस्तान ने ऑफिशियली, पाकिस्तान ने, इंडिया ने, और अनऑफिशियली इसराइल ने भी कर लिया है, ठीक है। साउथ अफ्रीका के पास था लेकिन इसने अपना राइट जो है वो छोड़ दिया है, न्यूक्लियर वेपन अपने दे दिए नेटो को, ठीक है।
In fact in 1974 India joined the nuclear club. Nuclear club कहने का मतलब वो कंट्रीज जिनके पास न्यूक्लियर वेपन है। By exploding its first weapon, Pakistan tested its first atomic bomb in 1983. 1974 में भारत ने ज्वाइन किया, 1983 में पाकिस्तान भी एक न्यूक्लियर शक्ति बन गया। ठीक है, आज हम केवल यहीं तक पढ़ेंगे। सो आई होप आपको एनपीटी क्या है, Non Proliferation Treaty क्या है, ठीक है, भारत का स्टांस क्या है, क्यों बनाई गई, क्या क्लॉज हैं, ये सारी चीजें आपको समझ आई होंगी। ठीक है, कौन कौन सी कंट्रीज जुड़ी हैं, मैंने मैप के माध्यम से भी आपको समझाया। और उससे पहले जापान किस तरह शक्ति में उभरा, आई होप वो भी आपको समझ आया होगा। ठीक है, ये थोड़ी सी खिचड़ी पक गई, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि जो मेरे स्टूडेंट्स रेगुलर फॉलो कर रहे हैं वो इस खिचड़ी को अच्छे से समझ लेते होंगे। इसीलिए मैं बार-बार बोलता हूं कि अगर मेरे सेशंस की खिचड़ी अगर आपको खानी है और डाइजेस्ट करनी है तो पिछले सेशंस आपके लिए देखना बहुत अनिवार्य है। मैं बार-बार बोलता हूं, इस वीडियो के नीचे जो पिंड कमेंट है वहां पर भी लिंक अवेलेबल है। यूट्यूब के सर्च बार पर सिंपली मेरा नाम लिखेंगे विशाल चौहान, पिछले सेशंस मिल जाएंगे। या यूट्यूब या, या यूट्यूब पे जाइए study iq के चैनल पर, वहां पर सेशंस मिल जाएंगे। पिछले सेशंस देखना बहुत अनिवार्य है, शुरू कीजिए, लगातार जुड़े रहिए मेरी इस मतलब पूरी सीरीज के साथ। आगे मैं जो है वो अब पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया शुरू करने वाला हूं, क्योंकि वर्ल्ड हिस्ट्री अभी कुछ चंद ही सेशन बचे हैं, 5-10 सेशन के बाद वर्ल्ड हिस्ट्री खत्म हो जाएगी। ठीक है, उसके बाद मैं पोस्ट इंडिपेंडेंस शुरू करूंगा और धूमधाम से पोस्ट इंडिपेंडेंस समझेंगे हम, और अब बहुत मजा आएगा क्योंकि अब हम वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ चुके हैं ना, तो अब पोस्ट इंडिपेंडेंस समझने में बहुत मजा आएगा। और पोस्ट इंडिपेंडेंस के दौरान आपकी मॉडर्न हिस्ट्री भी रिवाइज कराता रहूंगा मैं भारत की। तो ये बहुत सही समय है जुड़े रहने का। और अगर आप इत-, अभी तक इतना लास्ट तक मेरी वीडियोस देख चुके हैं, सो दैट मीन्स आप रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं। तो जो स्टूडेंट्स मेरी वीडियोस को रेगुलरली फॉलो कर, कर रहे हैं तो मैं बहुत बहुत आभारी हूं उनका कि वो मेरे को सपोर्ट कर रहे हैं इतना। ठीक है, और मेरी इच्छा और मैं अपनी तरफ से कोशिश कर रहा हूं कि मैं अच्छे से अच्छा कंटेंट आपको दूं। कहीं अगर मुझसे कोई चूक हो जाती है, कोई गलती हो जाती है, तो मेरी जो है वो अपॉलोजीज है। ठीक है, गलती को माफ़ कर दिया कीजिए और कमेंट में बता दिया कीजिए कि सर यहाँ पर आपकी गलती हो गई, ताकि मैं आगे से यानी फीडबैक के माध्यम से मैं जो है वो अपने सेशंस को बेहतर करने, बेहतर कर सकूँ। राइट, सो आज मैं अपने सेशन को यहाँ पर खत्म करता हूँ। मिलूंगा मैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care.